हरे कृष्णा। तो हम पहुंच गए हैं 18वें अध्याय में श्रीमद् भगवद गीता के। ये आखिरी अध्याय है। ये पूरा सफ़र बहुत ही अच्छा रहा मेरे लिए भी और आशा करता हूँ आप सबके लिए भी। ये हमारी सेवा थी कि हम भगवान श्री कृष्ण का ये जो दिव्य संदेश है श्रीमद् भगवद गीता, इसके जो बहुत ही बहुमूल्य सूत्र हैं, गहने हैं, जो इसका खजाना है दिव्य ज्ञान का, वो हम आप तक पहुंचा सकें। तो इस श्रृंखला में, इस सेवा में आज हम इस आखिरी पड़ाव पर पहुंच गए हैं जो कि अठारहवां अध्याय, और अठारहवें अध्याय का शीर्षक है मोक्ष योग। और श्रील प्रभुपाद जी ने इसको इंग्लिश में बहुत ही सुंदर नाम दिया है, conclusion, the perfection of renunciation. तो आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि इस अठारहवें अध्याय के अंदर भगवान श्री कृष्ण अब कंक्लूजन दे रहे हैं, तो भला क्या दे रहे हैं। तो भगवद गीता एक्चुअली 17 चैप्टर तक भगवान ने बताई है, अब 18 चैप्टर के अंदर भगवान अब कंक्लूजन देंगे। So now let's proceed into the conclusion, निष्कर्ष की ओर आगे बढ़ते हैं जी। सो अर्जुन ने कहा, हे महाबाहु, मैं त्याग का उद्देश्य जानने का इच्छुक हूं। मैं अगर त्याग करना चाहिए तो भला किसके लिए करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, इसका उद्देश्य क्या है? Very important question. अगर यही ना बताओ कि सर आप ये त्याग वगैरह जो कर रहे हैं लेकिन किसके लिए कर रहे हैं, वेल दिक्कत हो जाएगी जी। सो हे केशी निषूदन, केशी नाम के राक्षस को मारने वाले, केशी था बेसिकली एक घोड़ा था, एक ऐसा राक्षस था जो कि घोड़े के रूप में आया था। तो भगवान ने क्या किया था, उसके मुख में अपना हाथ दिया था, ठीक है जी, और उसको पहले तो पंच मारा उसको और उसके मुंह में अपना हाथ दिया था, और उसका और और भगवान का जो हाथ था उसके मुंह में इतना गर्म लगा उसको तो बहुत बुरा हाल हो गया। क्योंकि भगवान का हाथ इतना मीठा है, बहुत ही ज़्यादा अमृतमय है। कर कमल, भगवान के जो हस्त हैं वो तो कमल के समान है, लेकिन उसको बड़े कष्टदायक हुआ, बहुत ही कष्ट हुआ केशी नाम के इस राक्षस को। तो केशी नाम का जो राक्षस है ये भला किसका प्रतिरूप है? ये ऐसे शुष्क ज्ञान, ड्राई नॉलेज, इग्नोरेंस, इसका प्रतिरूप है। कर्मकांडी भाव इत्यादि, इन सब का रूप है ये। तो इसीलिए वास्तव में जो केशी नाम के राक्षस मानने वाले हैं, केशी निषूदन भगवान श्री कृष्ण, अब सारे जितने भी ज्ञान विज्ञान जितना कुछ ही बताया गया है, इसका फाइनली अब जो निष्कर्ष बताने वाले हैं। So that is he is addressing him as Keshi Nishudan. हे ऋषिकेश, इंद्रियों के स्वामी हैं भगवान श्री कृष्ण, सबकी इंद्रियों के स्वामी। तो आपने जो बोला, अगर मैं कुछ समझ पाया ना, तो इसलिए समझ पाया कि ना मेरी इंद्रियां वास्तव में उसके स्वामी है तो आप ही, अगर आप चाहेंगे तो मुझे समझ में आएगा, अगर आप नहीं चाहेंगे तो मैं भला कैसे समझ पाऊंगा। तो इसलिए हे ऋषिकेश, मैं त्यागमय जीवन यानी संन्यास आश्रम का भी उद्देश्य जानना चाहता हूं। तो चार प्रकार के वर्ण भी हैं, चार प्रकार के आश्रम भी हैं, तो इनके ऊपर हम चर्चा करेंगे, वर्ण और आश्रम के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। बट यस, इसमें जो संन्यास आश्रम है इसके बारे में जानना चाहता हूँ। ये भी एक आश्रम है और बड़ा इंपॉर्टेंट आश्रम है, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं कि भगवान ने इसके बारे में क्या क्या बताया। भगवान ने कहा, भौतिक इच्छा पर आधारित कर्मों के परित्याग को, भौतिक इच्छा, ठीक है, स्पिरिचुअल इच्छा नहीं, भौतिक इच्छा, भौतिक इच्छा पर आधारित कर्मों के परित्याग को विद्वान लोग संन्यास कहते हैं और समस्त कर्मों के फल त्याग को बुद्धिमान लोग त्याग कहते हैं।
तो संन्यास की डेफिनेशन ये बताई जा रही है कि वास्तव में जो मटीरियलिस्टिक डिजायर्स होती है, अब डिजायर्स दो प्रकार की हैं, तो किस प्रकार की डिजायर्स हमें छोड़नी है। Okay, so materialistic desire, desires of two kinds. एक तो होती है मटीरियल डिजायर, ठीक है जी, अब इसका तो परित्याग करना है हमें, लेकिन जो स्पिरिचुअल डिजायर्स होती हैं उनकी एक्टिविटीज को नहीं छोड़ना, उनकी एक्टिविटीज को रखना है, वो वाली इच्छाएं होनी चाहिए। So those activities which are based on spiritual one but not on the material one. तो मटीरियल डिजायर जो है वो वाली एक्टिविटीज अगर कोई व्यक्ति त्यागता है तो पे आधारित कर्मों के परित्याग को विद्वान लोग संन्यास कहते हैं, और समस्त कर्मों के फल त्याग को बुद्धिमान लोग त्याग कहते हैं। तो असल में त्याग है क्या? कर्मों के फलों को त्यागना। That means expectations are directly proportional to frustration. और आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं, so then you should be ready for frustration. जितनी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस होंगी उतनी ज्यादा फ्रस्ट्रेशन होंगी। अब इस दुनिया हम लोग बोलते हैं, लेकिन फिर भी देखिए कुछ ना कुछ तो एक्सपेक्टेशन रह जाती है जी। यस ऑफ कोर्स, फिर आपकी जितनी एक्सपेक्टेशंस हैं रेडी रहिए जी, उस हिसाब से आपकी फ्रस्ट्रेशन भी हो सकती है। पर of course some expectation you may have, अगर आपकी होती भी हैं, पर they are very realistic, then it is okay. पर उसमें भी आपको फ्रस्ट्रेशन के लिए तैयार रहना चाहिए, because sometimes people are not so realistic, people are not so idealistic. तो इसलिए जितने फिनोमिनाज हैं which are based on expectations, मैंने अपने हस्बैंड से एक्सपेक्ट किया था, मैंने अपनी वाइफ से एक्सपेक्ट किया था, मैंने अपने दोस्त से एक्सपेक्ट किया था, मैंने अपने फॉलोअर्स से, अपने स्टूडेंट से ये एक्सपेक्ट किया था। वेल कलयुगा, कलयुगा डिस्ट्रॉयज ऑल एक्सपेक्टेशंस। तो जितनी आपकी हाई एक्सपेक्टेशंस हैं उतने ज़्यादा आपको भी रेडी रहना चाहिए फ्रस्ट्रेशन के लिए। बेसिकली कौन लोग जो हमें फ्रस्ट्रेट करते हैं? जो लोग हमारे हृदय के बहुत अंदर होते हैं उनसे हम एक्सपेक्ट करते हैं। जो बाहर वाले होते हैं उनसे हम एक्सपेक्ट नहीं करते, इसलिए बाहर वाले लोगों से हमें इतनी फ्रस्ट्रेशन नहीं होती। लेकिन जो मेरे हृदय के अंदर बसता है ना, उससे मेरी बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस हैं, और वो जब मेरी एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल नहीं करता तो हाई फ्रस्ट्रेशन होती है। ऊह। सो इसीलिए हृदय के अंदर असल में रखना किसको चाहिए? कृष्ण को। That's it. और से जो स्पिरिचुअल टीचर्स, हमारे गुरुजन हैं, वैष्णव हैं, उनको हृदय में रखेंगे, then you will never have frustrations, because उसमें जो डिजायर्स हैं क्या है, उनकी सेवा की हैं, and desires are more spiritual. पर जहां पर डिजायर्स आपकी मटीरियल हैं, and you know any any mundane person of this world is there in the heart, get ready for frustration. तो इसीलिए कर्म फलों का त्याग करने का मतलब है keeping no expectations. In this world I have got no expectations from anyone.
तो समस्त कर्म फल के त्याग को बुद्धिमान लोग त्याग कहते हैं। आगे बढ़ते हैं जी। कुछ विद्वान घोषित करते हैं कि समस्त प्रकार के सकाम कर्मों को दोषपूर्ण समझकर त्याग देना चाहिए। सकाम कर्मों को, ठीक है, निष्काम नहीं, निस्वार्थ भाव से, सेवा की भावना से किए गए वो नहीं, सकाम भाव से। किंतु अन्य विद्वान मानते हैं कि यज्ञ, दान तथा तपस्या के कर्मों को कभी भी नहीं त्यागना चाहिए। ओके, तो हमने पिछले चैप्टर के अंदर चर्चा की थी कि यज्ञ, ज्ञान तप और तपस्या, यज्ञ, दान और तपस्या, ये तीन होते हैं, राइट। ये सतो भी होते हैं, सात्विक भी होते हैं, राजसिक भी होते हैं, तामसिक भी होते हैं। आइडियली we should do सात्विक। उससे भी बेस्ट है कि हम प्रेम के लेवल पे, दिव्य लेवल पे हम करें यज्ञ, हरिनाम संकीर्तन यज्ञ। दान दें तो भगवान के मंदिर के लिए दान दें या भगवान के प्रसाद बांटने के लिए दान दें, भक्तों की सेवा में दान दें। तपस्या करें तो वो तपस्या करें जिससे भगवान की हमारी प्रीति बढ़े, भगवान से हमारी रति बढ़े, हमारी मति उनमें लगे, हमारी गति उनमें हो। अगर ऐसा करें, that that kind of tapasya is very good, और हर परिस्थिति में करना ही चाहिए। अब कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे कुछ जो अद्वैतवादी सन्यासी होते हैं, निराकारवादी सन्यासी होते हैं, वो यज्ञ, दान, तपस्या वगैरह छोड़ देते, कहते हैं अब हम सन्यासी हो चुके हैं, हम नारायण हैं, yes since we are now sannyasis, नमो नारायणाय। तो इसीलिए अब वो एक दूसरे को नमो नारायणाय करके ही संबोधित करते हैं कि अब हमें ये यज्ञ, दान, तपस्या नहीं करनी चाहिए। पर भगवान बता रहे हैं कि विद्वान मानते हैं कि वास्तव में इनको कभी भी नहीं त्यागना चाहिए। Even if somebody has become perfect, still उसको ये कार्य करने चाहिए। इससे उसकी भक्ति की जो रेलिशमेंट है, आध्यात्मिक रेलिशमेंट है, वो बढ़ती है। तो इसलिए ये कभी त्यागने नहीं चाहिए। तो कुछ लोग लगता है ये तीन करना है, it's just a mean to attain perfection, and once you become perfect then leave all of this. Well, Krishna says even if you become perfect, ये स्टिल करते रहना चाहिए। हे भरतश्रेष्ठ, अब त्याग के विषय में मेरा निर्णय सुनो। ओके, हे नरशा दुला दुर्ला, शास्त्रों में त्याग तीन तरह का बताया गया है। ओके, तीन प्रकार का त्याग है, which is also in goodness, passion and ignorance. Okay, यज्ञ, ज्ञान तथा तपस्या के कर्मों का कभी परित्याग नहीं करना चाहिए, उन्हें अवश्य संपन्न करना चाहिए। निस्संदेह यज्ञ, ज्ञान तथा तपस्या महात्माओं को भी शुद्ध बनाती है। So this we have already discussed. आगे बढ़ते हैं जी। इन सारे कार्यों को किसी प्रकार की आसक्ति का आसक्ति या फल की आशा के बिना संपन्न किया जाए। हे प्रथापूर्वक इन्हें कर्तव्य मान करके संपन्न किया जाना चाहिए। यही मेरा अंतिम मत है। So now since it is a conclusion, ये निष्कर्ष है, तो इसीलिए कैसे करना चाहिए? सात्विक भाव से, as a matter of duty, best is to do out of love for the Lord. निर्दिष्ट कर्तव्यों को कभी नहीं त्यागना चाहिए। जो हमारे कर्तव्य हैं कभी नहीं त्यागना चाहिए। There are people who become escapist on the name of vairagi. हम वैरागी हो गए, so they escape their duties, they become escapist. उनको बोलते हैं भगोड़ा हो गए। वेल, ऐसा नहीं करना चाहिए। निर्दिष्ट कर्तव्यों को कभी भी नहीं त्यागना चाहिए। यदि कोई मोहवश अपने नियत कर्मों का परित्याग कर देता है तो ऐसे त्याग को तामसी कहा जाता है। मोहवश, Okay, that mean out of confusion, out of ignorance, कोई व्यक्ति अपने सेवाओं को छोड़ देता है, अपनी जिम्मेदारी को छोड़ देता है, that is तामसिक। अब भगवान इसमें और डिटेल में जाएंगे आगे। जो व्यक्ति नियत कर्मों को कष्टप्रद समझकर या शारीरिक क्लेश के भय से त्याग देता है, आ, उसके लिए कहा जाता है कि उसने ये त्याग रजोगुण में किया है। ऐसा करने से कभी त्याग का उच्च फल प्राप्त नहीं होता है। जैसे कई बार लोग घर बार छोड़ देते हैं, जैसे घर में पत्नी है, बहुत क्या क्या कूं कूं कर रही है, हमेशा कंप्लेन करती रहती है, हमेशा मुझे गिफ्ट ला के दो मुझे, तो ऐसा कई बार व्यक्ति सोचता है यार मतलब फ्रस्ट्रेट हो गए हम, घर ना हो गया, स्यापा हो गया, छोड़ो घर बार, चलो हरिद्वार चले गए जी, वहां चले गए। अब ऐसा जो वैराग्य होता है जो कि शारीरिक क्लेश से बचने के लिए होता है, उसके उसके भय से होता है, या कष्टप्रद है, संसार बड़ा कष्टप्रद है जी, इसलिए वैराग्य जीवन ले लिया, तो इसलिए ऐसा जो वैराग्य है वो राजसिक होता है। कई बार लोग ऐसे हमारे मंदिर में आते हैं, बस कहते हैं बस हमें मंदिर में रख लो जी, हम बस मंदिर में भगवान की सेवा करें, तंग आ गए हम दुनिया से, तंग आ गए, तो छोड़ छाड़ करके आए थे। ऐसा नहीं कि भगवान से बहुत प्रीति है, no no no, actually renunciation should be there driven by love for the Lord. Okay, तो निश्चित रूप से if somebody is having detachment from the material world, that's good. तो एक चीज है detachment from the material world और एक है अटैचमेंट टू द लॉर्ड. तो डिटैचमेंट भी है, अटैचमेंट भी है, लेकिन डिटैचमेंट किससे होनी चाहिए? संसार से होनी चाहिए। लेकिन ना उसमें प्राइमरी ये है, this is primary and this is secondary. तो ये संसार से होनी चाहिए जी, और ये भगवान के प्रति होनी चाहिए। सो, भगवान के प्रति अटैचमेंट इज प्राइमरी, संसार से डिटैचमेंट इज सेकेंडरी। अगर किसी की ये जेन्युइन है तो ये भी जेन्युइन होगी, अगर किसी की ये है ही नहीं अगर, तो ये भी ना उसमें दम नहीं होगा। तो इसलिए कई बार लोग जब छोड़ छाड़ करके आ जाते हैं, त्याग कर देते हैं सब कुछ, मेरे को संसार बड़ा कष्टमय है, मैं अपनी जॉब संभाल नहीं पाया, अरे भाई यहाँ मेरी जॉब छूट ही गई जी, अब जॉब निकली गई, आपने यहाँ अप्लाई किया जॉब मिली नहीं, वहाँ अप्लाई किया जॉब मिली नहीं, कोविड की वजह से मेरी जॉब चली गई, जॉब चली गई, अरे मैं क्या करूँ क्या करूँ, कैसे करते हैं, चलो मंदिर जाते हैं यार, मंदिर जाके ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ फ्री की नोट रोटियाँ रोटियाँ तोड़ लेंगे, बढ़िया रहेगा, आश्रम में पड़े रहेंगे, कुछ करना वरना होगा नहीं, सोते रहेंगे, उठेंगे, खाएंगे पिएंगे, फिर सो जाएंगे, बस दैट्स इट. आलस का जीवन होगा, लोग सम्मान भी करेंगे, गेरवा कपड़े का तो वैसे सम्मान होता है, बहुत बढ़िया जी। तो इस प्रकार का जो वैराग्य होता है अल्टीमेटली टिकता नहीं है। तो इसलिए ऐसा करने से कभी त्याग का उच्च फल प्राप्त नहीं होता है। So out of the two, भगवान के प्रति अटैचमेंट होना जरूरी है। If somebody takes to the path of renunciation, कि उसकी अटैचमेंट बहुत ज्यादा हो गई है, so that leads to natural detachment from the संसार। तो इसीलिए सिर्फ संसार का कड़वापन, उसका कष्टमय experience, that's not really the thing for वैराग्य। तो इसीलिए कोई वैराग्य जीवन स्वीकार करे, सो प्राइमरी सिम्टम है भगवान से अटैचमेंट होनी चाहिए कि उसकी बहुत अटैचमेंट बढ़ बढ़ चुकी है। Then of course we can consider कि अब इसको अब बढ़ना चाहिए त्याग की ओर। ओके, आगे बढ़ते हैं।
अगला श्लोक है, हे अर्जुन, जब मनुष्य नियत कर्तव्यों को करणीय मानकर करता है, यानी कि okay I am supposed to do that, that's my duty, तथा समस्त भौतिक संगति, मटेरियलिस्टिक संगति, अगेन स्पिरिचुअल संगति नहीं, भौतिक संगति तथा फल की आसक्ति को त्याग देता है, तो उसका त्याग सात्विक कहलाता है। यानी कि अगर कोई व्यक्ति त्याग कर रहा है लेकिन त्याग में ना उसकी जो एसोसिएशन है, एक तो यहां पर संगति बात हो रही है and attachment to the fruits of action, यानी कि व्यक्ति अगर बहुत एम्बिशियस है, if some the person is very ambitious, materialistically ambitious, या फिर ऐसा व्यक्ति the one who is having materialistic association, संगति उसकी अगर खराब है, this can lead to fall down. क्योंकि मटेरियलिस्टिक बहुत एम्बिशियस हो, दुनिया बहुत झंडे गाड़ने की बड़ी इच्छा है उसको अगर, पर वैसे लोग इस दुनिया में करते हैं क्या, मान लो गए भी झंडे गाड़ भी दिए, उस झंडे के नीचे बैठ कर दारू पी रहे होते हैं और कुछ नहीं। सो, लेकिन अगर कोई मटेरियलिस्टिकली बहुत ज़्यादा एम्बिशियस है या उसकी मटेरियलिस्टिक एसोसिएशन है, ये उसके ना जो त्याग की भावना है उसको कमज़ोर कर देगी, उसको तोड़ देगी। एक्चुअली वो जो मटेरियलिस्टिक एसोसिएशन बोलेगा अरे क्या त्याग व्याग कर रहा है यार, ये देखा अपन लोग तो एंजॉय भी कर रहे हैं, तू क्या <laughs> अरे भाई। अब उनको देख करके this person he loses his determination. तो इसीलिए भगवान ने बता रहे वास्तव में आ, ऐसे व्यक्ति को फल की आसक्ति भी नहीं होनी चाहिए, he is free from mundane ambitiousness और ambitious inclinations, desires, materialistic desires and material association, दोनों से बचना चाहिए, तो उसका फिर जो त्याग है वो सात्विक हो पाएगा। सतोगुण में स्थित बुद्धिमान त्यागी, ओके, सतोगुण में स्थित बुद्धिमान त्यागी जो न तो अशुभ कार्य से घृणा करता है और न शुभ कर्म में लिप्त होता है, वह कर्म के विषय में कोई संशय नहीं रखता है। अब होता क्या है कि ना इस दुनिया के अंदर लोग जो अशुभ है उससे दूर भागते हैं, शुभ के पीछे भागते हैं। शुभ क्यों चाहिए? कहता है भाई उससे ना यार बढ़िया हो जाएगा, अपना घर संसार अच्छा हो जाएगा मेरा, हाँ तो ये अच्छा हो जाएगा। हाँ। अच्छा अशुभ नहीं, नहीं अशुभ से नहीं, देखिए क्या पता मेरे बिजनेस में लॉस हो जाए, हो गया तो मे, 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 मेरे मेरे घर वालों को कुछ हो गया तो। तो व्यक्ति का जब भगवान से अटैचमेंट नहीं होती तो वह संसार के द्वंद्व है उसको बहुत सताते हैं। पर अगर किसी की सात्विक बुद्धि है तो वो अशुभ से घृणा नहीं करता। मान लो कोई कोई जप कर रहा है हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, बिल्ली का रास्ता काट गई, काट दो काट गई, ओके, हरे राम हरे राम राम राम, एंड ही कंटिन्यूज। अशुभ से वो बहुत घृणा नहीं करता। हाँ, I am chanting Hare Krishna, that's it, I am done. या जैसे श्रील प्रभुपाद जी ने पूछा कि आपके जो मंदिर हैं हमने देखा है ये वास्तु के अनुसार नहीं बने हुए, ठीक है, थोड़ा वास्तु का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। प्रभुपाद ने कहा वास्तु का मतलब क्या होता है? वास्तु का मतलब ये होता है कि भाई नेगेटिव एनर्जी मंदिर में घुसे ना और पॉजिटिव एनर्जी मंदिर के बाहर ना जाए, ये तो था वास्तु, राइट। हमारा वास्तु बहुत सिंपल है। जैसे हम नरसिंह आरती गाते हैं, इतो नरसिम्हा परतो नरसिम्हा, नरसिंह भगवान यहाँ भी हैं वहां भी हैं। यतो यतो यामी ततो नरसिम्हा, जहां जहां भी देख रहा हूँ नरसिंह भगवान है, यहाँ भी नरसिंह भगवान, वहां भी नरसिंह भगवान, चारों ओर नरसिंह भगवान है। ओके, बहिर् नरसिंहा हृदय नरसिंहा, बाहर भी नरसिंह भगवान है, मेरे हृदय में भी नरसिंह भगवान है। नरसिंहा माध्यम शरणम प्रपद्ये।
तो जब यहाँ भी नरसिंह भगवान, वहां भी नरसिंह भगवान, तो भला जहां जहां मैं देख रहा हूं वहां नरसिंह भगवान है, तो भला नेगेटिव एनर्जी अंदर घुसेगी कैसे और पॉजिटिव एनर्जी बाहर जाएगी क्यों? क्योंकि नरसिंह भगवान जहाँ चारों भगवान नरसिंह भगवान है। सो, इसलिए जो डिवोटीज होते हैं मतलब वो अशुभ के बारे में इतना वो सोचते नहीं है। जैसे यूजुअली टेम्पल्स आर एक्सपेक्टेड ना कि वो ईस्ट ईस्टर्न डायरेक्शन में हो। अब हमारा राधा रास बिहारी टेम्पल है iskcon जुहू में, वहां पर जो Radha Ras Bihari they are south facing. Hello ji, south facing है। तो किसी ने पूछा श्री प्रभुपाद जी से, ये आपने मंदिर साउथ फेसिंग बनाया हुआ है, ये वास्तु के हिसाब से देखिए ठीक नहीं है ये। प्रभुपाद ने कहा they are Radha Ras Bihari. Radha Ras Bihari means they are dancing in Rasa Leela. When somebody is dancing in Rasa Leela, तो डांस करते करते कभी साउथ की ओर होता है, तो कभी नॉर्थ की ओर होता है, तो कभी ईस्ट की ओर, तो कभी वेस्ट, तो, तो that ways north east west south, so that ways वो तो डांस कर रहे हैं because the person is dancing. तो जब वो उनका मुख साउथ की ओर था तो हमने मंदिर बना दिया, दैट्स इट. तो इसीलिए बुद्धिमान जो जो एक्चुअली भगवान का भक्त है वो जानते हैं अरे सबसे अधिक शुभ तो भगवान की उपस्थिति है, भगवान का होना सबसे अधिक शुभ है। तो इसलिए संसार के शुभ अशुभ ये वो, अरे यार लीस्ट बॉदर्ड, वो इन चीज़ों की परवाह इतनी करते नहीं है devotees. That's the way the devotees are transcendentally situated. निस्संदेह किसी भी देहधारी प्राणी के लिए समस्त कर्मों का परित्याग कर पाना असंभव है, लेकिन जो कर्म फल का परित्याग करता है वह वास्तव में त्यागी है। ऐसे कर्मों के फलों से ना कुछ ना कुछ आसक्ति तो हो ही जाती है कि जो भी हम कार्य करें उसके बाद हमें सफलता मिले, लोग जाने, हमें पहचाने, कुछ रिकग्निशन मिले हमें। सो कहीं ना कहीं ना कर्म फल से आसक्ति हो जाती है। लेकिन अगर कोई वाकई में कर्म फलों के को पूरा त्याग पर, that person is real त्यागी। तो ऐसे ना कई लोग होते हैं, हमारा नाम हमारा नाम अमित त्यागी है। सर रियली सर त्यागी का यहाँ डेफिनेशन दिया भगवद गीता के अंदर, क्या are you fitting into this definition? So we should ask ourselves. Okay, अगला सवाल है, जो त्यागी नहीं है उसके लिए इच्छित, इष्ट, अनिच्छित, अनिष्ट तथा मिश्रित ये तीन प्रकार के कर्मफल मृत्यु के बाद मिलते हैं, लेकिन जो सन्यासी है उन्हें ऐसे फल का सुख दुख नहीं भोगना पड़ता, because they are detached. For example अगर मैं बॉल लूं और मैं दीवार मारूं, बॉल वापस आएगी। से किरमिच की बॉल मारी वापस आएगी, रबड़ की बॉल मारी वापस आएगी, प्लास्टिक की बॉल मारी वापस आएगी। लेकिन अगर मैंने मैग्नेट के ऊपर लोहे की बॉल मारी वापस नहीं आएगी। Okay, so that means when we are acting out of selflessness with no personal desire for exploitation, enjoyment, mundane enjoyment, ऐसे व्यक्ति को संसार के सुख दुख का कर्मों का फल नहीं भोगने पड़ते जी। हे महाबाहु अर्जुन, वेदांत के अनुसार समस्त कर्मों की पूर्ति के लिए पांच कारण हैं, अब तुम इन्हें मुझसे सुनो। ओके, तो कर्मों की पूर्ति यानी कोई कार्य अगर संपन्न होता है तो उसके लिए भला कौन कौन से कारण हैं, इनमें से अगर कोई कारण मिसिंग होगा तो कार्य हो नहीं पाएगा। वो कर्म का स्थान शरीर, बॉडी होनी चाहिए, कर्म का स्थान। कर्ता द डूअर, ओके, विभिन्न इंद्रियां द सेंसेस, अनेक प्रकार की चेष्टाएं डिजायर तथा परमात्मा, ये पांच कर्म के कारण हैं। ओके, परमात्मा भी हैं, ओके, ये शरीर जिससे हमने कार्य करना है वो भी है, ओके, कर्ता यानी द सोल भी है, ओके, विभिन्न इंद्रियां भी हैं जिससे हम कार्य संपन्न करने वाले हैं, ओके, और अनेक प्रकार की चेष्टाएं भी हैं, दैट मीन्स डिजायर्स, और एंडेवर्स आर देयर, प्रयास भी हैं, प्रयास भी होने चाहिए। देन एक्शन बिकम्स कंप्लीट। मनुष्य अपने शरीर, मन या वाणी से जो भी उचित या अनुचित कर्म करता है वह इन पांच कारणों के फल स्वरूप होता है। तो यानी कि हम जो भी कार्य संपन्न कर पाते हैं उसमें ये सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ शिद्दत होनी चाहिए, नहीं सर, वो पांच कारण हैं। पांच कारणों की अगर कि से अगर सब में टिक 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 होगा तो कार्य संपन्न हो पाएगा जी। ऑलराइट, अतएव जो इन पांच कारणों को न मानकर अपने आप को एकमात्र कर्ता मानता है वह निश्चय ही बहुत बुद्धिमान नहीं होता। तो जितने भी लॉ ऑफ अट्रैक्शन वाले हैं उनके लिए ना बड़ा ये सुंदर संदेश दिया जा रहा है यहाँ पर कि जो लोग मान रहे हो भाई मैं ही कारण हूँ, ये मेरे हाथ में उंगलियां, ये मेरे हाथ में जो रेखाएं हैं, ये जो उंगलियां हैं, इनसे मैं कर्म करूंगा और किस्मत उसको मैं बदल दूंगा। दम होना चाहिए बस, दम। एक्सक्यूज मी सर, आपको इतना बुद्धिमान नहीं बताया गया, आपको लग रहा है कि आपके दम से सब कुछ सब कुछ हो जाएगा। नहीं, हमारे दम से सब कुछ नहीं होता। इस बात को हमें स्वीकार करना चाहिए। But those who are very arrogant, उनके लिए मेरे में दम, बस बंदे में था दम, अरे वंदे मातरम। बिल्कुल हो सकता है किसी में तो दम हो सकता है, लेकिन सिर्फ हमारा दम is not the only factor for completion of the task. Okay, जो मिथ्या अहंकार से प्रेरित नहीं है, जिनकी बुद्धि बंधी नहीं है, ओके, अहंकार है जो बुद्धि को बांध देता है, वह इस संसार में मनुष्य को मारता हुआ भी नहीं मारता, न ही वह अपने कर्मों से बंधा होता है। So that because he is not killing out of sense of ego. कोई कहता अरे अर्जुन भाई तुम भी तुम तुमने मारा, तुमको तुम्हारी ईगो थी, तुमको जीतना था साम्राज्य, इसीलिए तो। और बोले नहीं नहीं नहीं, you can do the activity but if you are doing without false ego, ठीक है, और तुम्हारी बुद्धि बंधी हुई नहीं है, तुम्हारी बुद्धि किसमें युक्त है? भगवान की सेवा, भगवान की इच्छा पूरी करने में, तो इससे तुम तुम बंधोगे नहीं, even though you would be killing on the battlefield, बंधोगे नहीं फिर भी। ज्ञान, ज्ञेय तथा ज्ञाता, ये तीनों कर्म को प्रेरणा देने वाले कारण हैं। इंद्रियां जो है वो करण है, आ, कर्म तथा कर्ता ये तीन कर्म के संगठन है, ठीक है जी। तो यानी कि कर्म यानी कि एक्टिविटी जो होती है और कर्ता जो करने वाला है, ये they actually execute the task. अच्छा, लेकिन एक्चुअली ये चीजें करती कौन है at a ground level? That's is the senses. Okay, ज्ञान दैट मींस वो नॉलेज होनी चाहिए, मुझे कार्य करना है, इसके लिए रिसोर्सेज हैं कि नहीं है, ओके, ज्ञान होना चाहिए। ज्ञेय यानी कि जिसके पास ये नॉलेज है, दैट पर्सन, ठीक है। अल्टीमेटली द ज्ञाता, सॉरी, ज्ञेय क्या मतलब होता है, जिससे जो जानने योग्य है, अल्टीमेटली कार्य जो है उसके लिए लक्ष्य कौन है वो। तो ये सब जब होते हैं तब जाके कहीं कार्य कोई संपन्न हो पाता है। भगवान बता रहे हैं प्रकृति के तीन गुणों के अनुसार ही ज्ञान, कर्म तथा कर्ता के तीन भेद हैं। अब तुम मुझसे इन, इन्हें सुनो। तो प्रकृति के तीन गुणों के अनुसार ज्ञान भी होता है, नॉलेज भी होता है, it's in three modes, goodness, passion, ignorance. कर्म यानी एक्टिविटीज भी होती हैं, गुडनेस, पैशन, इग्नोरेंस, एंड कर्ता, डूअर। ऑलराइट, तो आगे बढ़ते हैं। जिस ज्ञान से अनंत रूपों में विभक्त सारे जीवों में एक ही अविभक्त आध्यात्मिक प्रकृति देखी जाती है, उसे तुम सात्विक जानो। अब ये ना अद्वैतवादियों के लिए बहुत बढ़िया श्लोक है। देखो अल्टीमेटली सबके अंदर वही एक ही है जो विराजमान है। सो, यहां पर जो अविभक्त की बात है, अविभक्त का मतलब कि ना किसी मटेरियलिस्टिक तरीके से किसी इंस्ट्रूमेंट के द्वारा न काटा गया, ओके, वो अविभक्त। जो आत्मा है वो कभी भी कटी ही नहीं है, किसी भी चीज से नहीं कटी, इवन माया भी नहीं काट सकती आत्मा को, ओके। तो हर एक के अंदर जो है वही सच्चिदानंद आत्मा है, सच्चिदानंद आत्मा है, but everyone is having one single individual soul, हर एक व्यक्ति के अंदर। सो ये जो मान के चलता है कि ओके हर एक के अंदर, चाहे वो सुअर हो उसमें भी वही आत्मा है, okay, that one soul is there, okay. दूसरे सुअर के अंदर दूसरी आत्मा है, but that is also soul. तीसरे हाथी के अंदर भी आत्मा है, थर्ड सोल। जैसा सबके अंदर एक्चुअली आत्मा ही है, या तो इस प्रकार से इन्हें, इन्हें अविभक्त मानना चाहिए, not that they are cut by some kind of instrument, इस प्रकार से अविभक्त है। वैसे दुनिया के अंदर ऑफकोर्स दो भी जो भी देखा जाए अविभक्त, सारी सारी शक्तियां हैं everywhere, wherever we see it is all Krishna's energy. जैसे आपने अगर कसाटा आइसक्रीम देखी हो, कसाटा आइसक्रीम में एक फ्लेवर होता है, यहाँ पर होता है दूसरा फ्लेवर, तीसरा फ्लेवर, चौथा फ्लेवर, पांचवा फ्लेवर। अब ये सारे के सारे फ्लेवर जो हैं बेसिकली हैं तो ये अलग अलग लेकिन जुड़े हुए हैं, ये अखंड हैं, अखंड हैं। लेकिन भले यहाँ पर आपसे मान लो मैंगो फ्लेवर है, यहाँ पर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है, यहाँ पर मान लीजिए से वनीला फ्लेवर है, या यहाँ बटर स्कॉच फ्लेवर है, और यहाँ पर आपके नट्स वगैरह लगे हुए हैं, ओके। तो ये सब अलग अलग है ना? हाँ जी बिल्कुल जी, अलग अलग है, यस, नहीं फिर भी ये अखंड है। तो सृष्टि के अंदर कहीं भगवान की जीव शक्ति है, कहीं भगवान की भौतिक शक्ति है, कहीं भगवान की आ, से आध्यात्मिक शक्ति है, पर वास्तव में सब जगह पर देखा जाए तो अविभक्त। जिस तरह से ये कटा हुआ नहीं है cassata ice cream, but within that indivisible absolute reality there is variety, right, there is variety. So similarly भगवान की सृष्टि के अंदर ये कहीं पर भी ये ऐसा नहीं कहीं किसी को कोई कटी हुई है ना, और any place where there is no God's energy, no no, everywhere there is God's energy, but within within that there is lot of variety.
ठीक है जी। तो इसीलिए जो ऐसा मान के चलता है कि हालांकि अविभक्त है but there is indivisible reality में बहुत सारी वैरायटी है, just like in cassata ice cream, that person is having sattvic understanding. जिस ज्ञान से कोई मनुष्य विभिन्न शरीरों में भिन्न भिन्न प्रकार का जीव देखता है उसे तुम राजसी मानो। यानी कि अगर मैं अलग अलग को, सब जीवों को अलग अलग मानता हूं कि ये देखो ये सुंदर है, ये बदसूरत है, ये निचली जाति का है, ये ऊंची जाति का है, ये हमारी जाति का है, नहीं वो दूसरी जाति का है, ये हमारे गांव का है, वो दूसरे गांव का है, अरे ये तो विदेशी है, अरे तो देशी है, अरे तुम्हारा अपना है, अरे वो तो शत्रु है। जिस प्रकार से जगत को बांट के चलता है, जो मेरे शत्रु हैं मेरे अपने, जो मेरे शत्रु रखूंगा, जो मेरे मित्र हैं उनको अपने पास रखूंगा, इस प्रकार से सबको भिन्न भिन्न मान के चलता है। Well that person is having राजसिक बुद्धि। तो इसलिए ऐसे व्यक्ति का जो ज्ञान है वो राजसी है। पर हमें ये लेके चलना चाहिए that each and every is person is having a soul. तो इसीलिए सच्चिदानंद सोल जो है सभी के हृदय के अंदर है, जिसका अपना अपना स्वरूप है। Of course every soul has got their own स्वरूप, बट ये लेके चलना चाहिए everyone is actually a soul. जब ये लेके चलते हैं that is सात्विक। लेकिन हम जब बॉडी के अनुसार जब बांट देते हैं कि चाहे किसी की बॉडी अगर ऐसी है, किसी की बॉडी ऐसी है, किसी की बॉडी ऐसी है, और किसी की बॉडी ऐसी है, तो किसी की बॉडी ऐसी है, तो हम जब बॉडी के अनुसार देख रहे हैं that is राजसिक। अच्छा जी, तो और वह ज्ञान जिससे मनुष्य किसी एक प्रकार के कार्य को जो अति तुच्छ है सब कुछ मानकर सत्य को जाने बिना उसमें लिप्त रहता है, तामसी माना जाता है। तो इसे ऐसा ज्ञान जो कि ना मतलब ऐसी चीजों के पीछे पड़ा रहता है जिसका कि कोई वैल्यू नहीं है एक्चुअली। एक ऐसा ज्ञान जिसकी कोई वैल्यू है ही नहीं। ऐसे जैसे हमने स्कूल्स कॉलेजेस में कितनी पढ़ाई की हुई है जिसका कोई इस्तेमाल करता ही नहीं है एक्चुअली। हमने कितना कुछ पढ़ा हुआ है, आ, जैसे कंप्यूटर साइंस में से in mathematics we read about Laplace transformation, उस सब ने पढ़ा जी, लेकिन उसका इस्तेमाल क्या जी पता नहीं जी। अच्छा मैट्रिक्स पढ़ा आपने? हाँ जी, उसका क्या इस्तेमाल था? ये इस्तेमाल तो कोई नहीं था जी उसका। ओके, आइसोसेलेस ट्रायंगल, ये ट्रायंगल वो ट्रायंगल, इसका इस्तेमाल किया कभी लाइफ में? है क्या जी? Complex numbers, under root minus one is equal to I. अच्छा ये अंडर रूट, ओके, ये under root minus one is equal to I, अच्छा ठीक है, इसका इस्तेमाल किया कभी आपने? नहीं। अच्छा वैसे कभी अंडर रूट क्या हो, क्यूब रूट निकाला हो, cube right cube root of three forty three, इस्तेमाल किया कभी? तो इसीलिए ना इसी को सब कुछ मान के चलना, बस ये ही सब कुछ है, बल्कि हालांकि इनका इस्तेमाल कहीं नहीं है। कहीं साइंस की ऐसी थ्योरीज हम पढ़ते हैं उसका इस्तेमाल कहीं नहीं किया हमने, कितने हमने अलंकार ये वो मतलब क्या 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 पढ़ लिया, अरे my God, लेकिन इस्तेमाल कभी किया उसका नहीं। लेकिन उसको हमने सब कुछ मान के चले, वो लेकिन एक्चुअली हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर जो पढ़ाना चाहिए, एटिकेट्स पढ़ाने चाहिए, संस्कार पढ़ाने चाहिए, डीलिंग्स पढ़ानी चाहिए, एम्पैथी पढ़ानी चाहिए, लोगों के कष्ट को महसूस करना, ये पढ़ाया जाना चाहिए, लेकिन ये सब पढ़ाया नहीं जाता। तो जो पढ़ाना चाहिए तो वो तो पढ़ाया नहीं जाता, और जो जिसको पढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है उसके लिए मोटी मोटी बुक्स, उसको बंदा सब कुछ लेके चल रहा है। वेल, ऐसे ज्ञान को तामसिक माना जाता है। तो that ways आज हमारा एजुकेशन सिस्टम है इट्स एक्चुअली तामसिक। उसके अंदर ना, उसमें ज़्यादा क्रिएटिविटी भी नहीं है उसके अंदर, और स्वभाव के अनुसार कोई एजुकेशन भी नहीं है। जो सब के सब एक चीज़ पढ़ा दो सबको, चाहे किसी का कोई भी स्वभाव हो, कोई अंडरस्टैंडिंग हो, कोई नेचर हो, अब सबको एक ही बस लपेट दो सबको। अच्छा, उसमें मोरालिटी है, स्पिरिचुअलिटी है, zero on the name of secular secularism, we are secular country, you know. अरे विद्या के बजाय हम अविद्या पढ़ा रहे थे बच्चों को। इसलिए बच्चे जो है ये सारे एजुकेशन सिस्टम में जो ज्ञान ले रहे हैं, इसके बाद ये लोग नास्तिक बन जाते हैं। कहते हैं दुनिया कैसे बनी, बम फटके बनी। अच्छा, क्या हमारे पूर्वज कौन थे? कहते हैं बंदर थे। वेरी गुड बेटा। अच्छा भगवान कहाँ है? कहते हैं भगवान के बारे में कुछ है ही नहीं जी, बस ये बम फट के पूरी सृष्टि बनी है। तो इसीलिए that ways ऐसा जो ज्ञान है वो होता तो वो अज्ञान ही है। इट इज ऑल इग्नोरेंस, जो हमारे स्कूल कॉलेज में पढ़ाया जा रहा है। वेल, इससे श्रील प्रभुपाद बोला करते थे modern schools and colleges they are just modern, they are slaughter houses. हम अपने बच्चों को स्लॉटर हाउस में भेजते हैं ताकि वहां पर उनके संस्कारों का कत्लेआम किया जा सके। That's the way modern education is actually. Okay, जो कर्म नियमित हैं और जो आसक्ति, राग तथा द्वेष से रहित कर्म फल की चाह के बिना किया जाता है वह सात्विक कहलाता है। ओके, नियमित है, that means driven by sense of duty. आसक्ति अटैचमेंट के परे हैं, राग द्वेष अटैचमेंट और रिपल्शन तो इनके परे हैं। एक्चुअली अट्रैक्शन और रिपल्शन जो है they are two sides of the same coin. जो रिपल्शन होती है यानी द्वेष होती है, that's another side of attachment, जिससे हम बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं उससे बहुत ज़्यादा द्वेष भी कर रहे होते हैं। तो people are often oscillating between these two extremes. इसके भरे इसके परे होता है दैट पर्सन इज सात्विक। तो ऐसा, अच्छा अभी अब अभी कर्म के बारे में चर्चा कर रहे हैं, इससे पहले चर्चा हुई है वो ज्ञान की चर्चा हुई है, that which knowledge is in goodness, passion and ignorance. अब चर्चा हो रही है कर्म के बारे में। भगवान क्या बता रहे हैं कर्म के बारे में, जो कर्म नियमित है, ओके, यानी कि as a matter of duty किया जाता है एंड कंसिस्टेंटली किया जाता है वो, और जो आसक्ति, अटैचमेंट, राग या द्वेष से रहित कर्मफल की चाह के बिना जो होता है वह सात्विक कहलाता है। तो बेसिकली हमारे कर्म नियमित कब होते हैं, हमारे कर्म नियमित कब होते हैं, okay, that means they are regulated. Regulated तब हो पाते हैं when they are free from attachment, free from from attachment. Okay, अच्छा, फ्री फ्रॉम अटैचमेंट का मतलब क्या है भाई? ये अटैचमेंट मतलब किससे आती है? Attachment it comes from राग एंड द्वेष। दैट मीन्स मोटा मोटा किसी चीज से बहुत ज्यादा हमारी अटैचमेंट है या द्वेष है, ठीक है। सो, uh, राग से अटैचमेंट्स हैं या उसका ऑपोजिट है रिपल्शन और या द्वेष। हम्म, ओके। सो राग द्वेष, क्योंकि राग द्वेष होते हैं, ठीक है, राग द्वेष, इसकी वजह से हमारी चाह होती है ये मिल जाए या वो ना मिले। So we have the desire for the fruits of our actions. Okay, तो यानी कि ऐसे कर्म होने चाहिए जो नियमित होने चाहिए, पर नियमित कर्म कब हो पाएंगे सर? व्हेन या then then they are free from attachment, आसक्ति के परे होते हैं। आसक्ति का मतलब क्या है? बेसिकली राग और द्वेष, इनके परे होना। अच्छा, इसकी वजह, इसका मतलब क्या है? That means action should be driven not by desire for the fruits. ऐसे जो कर्म होते हैं they are known as सात्विक कर्म। ओके, आगे बढ़ते हैं जी। लेकिन जो कार्य अपनी इच्छा पूर्ति के निमित्त प्रयास पूर्वक एवं मिथ्या अहंकार के भाव से किया जाता है वह रजोगुणी कहलाता है। My personal sense gratification, yes, सारे प्रयास किसके लिए हैं? मेरे लिए, सब कुछ है मेरे लिए, मेरे रिश्ते नाते किसके लिए? मेरे लिए, मेरे धन किसके लिए? मेरे लिए। तो इस भाव से अहंकार वश किए जाते हैं, ऐसे कार्य रजोगुणी कहलाते हैं। जो कर्मोवश शास्त्रीय आदेशों की अवहेलना करके, जो शास्त्रों में लिखा उनको बताओ that's just mythological text, you know, या दैट्स हिंदू माइथोलॉजिकल टेक्स्ट, तो ये उनको किनारे कर दिया जी। ओके, शास्त्रों को उनकी अवहेलना करके आप भावी बंधन की परवाह किए बिना, आगे जाके भैया कर्म बंधन आ जाएगा उसी परवाह किए बिना, आ, या हिंसा अथवा अन्यों को दुख पहुंचाने के जो होते हैं वह कार्य वह तामसिक होते हैं। जैसे अबॉर्शन कराना, अबॉर्शन कराना जो है शास्त्रों में नहीं बताया गया कि किसी भी माँ को अपने बच्चे को अपने घर में गिराना चाहिए, नहीं। पर अगर हम ऐसा करते हैं तो भवबंधन की चिंता ना करना, कहते भाई पता तो बहुत कर्म लगेंगे, तो अपने अपने बच्चे को अपनी कोख मार रही है, तो क्या हो गया भाई, least bothered, I want enjoy life. हाँ नहीं तो, तो जो कर्म बंधन है, भावी बंधन है, उनकी परवाह किए बिना, और हिंसा, दिस इज हिंसा actually, doing violence to the to that foetus, जो कि नया जीव था जो कि आपकी कोख में आया, पर मैंने मार दिया, मैंने I can't afford the child you know, और फिर कौन बच्चे पालेगा, this is so such a troublesome task you know, आओ, तो हिंसा भी कर दिया आपने। अन्यों को दुख पहुंचाने के लिए जो कार्य होते हैं वो तामसी कहलाते हैं। तो इसलिए अभी हमने एक्शंस के बारे में चर्चा की।
Action should be regulated. तो उसके लिए भगवान ने ये फ्लो में बताया है हिंदी भगवद गीता। ओके, आगे बढ़ते हैं जी। जो व्यक्ति भौतिक गुणों के संसर्ग के बिना अहंकार रहित संकल्प तथा उत्साहपूर्वक अपना कर्म करता है, वह सफलता अथवा असफलता से अब, से अविचलित रहता है, वह सात्विक कर्ता कहलाता है। Okay, so mode of goodness के लिए यहां भगवान बता रहे हैं जो भौतिक गुणों के संसर्ग के बिना, ओके, सो बेसिकली यानी सतो रजो तमो, इनमें सतो के भी ऊपर रहता है वो, ठीक है जी। ऐसा व्यक्ति जो वो कार्य करेगा, so and because he is beyond the three modes, तो इसीलिए ही इज ईगोलेस, उसके एक्शंस are free from ego. संकल्प तथा उत्साहपूर्वक अपना, यानी डिटर्मिनेशन के साथ एंड एंथुजियाज्म के साथ उत्साहपूर्वक अपना कर्म करता है। क्यों? क्योंकि अहंकार रहित है वो। एक्चुअली अहंकारी व्यक्ति होता है ना, वो मैं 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 इतना फंसा होता है दैट एक्चुअली वो संकल्प और उत्साहपूर्वक कार्य नहीं कर पाता वो, बिकॉज उसके लिए फोकस क्या है, मैं, नॉट द ड्यूटी, मैं। और जो सफलता तथा असफलता में अविचलित रहता है। लाइक श्रील प्रभुपाद जी ने जब प्रचार वगैरह शुरू किया था, सो 1922 में उनको आगे मिली थी अपने गुरु से कि उनको प्रचार करना चाहिए। ओके, सो 1922 से लेकर के श्रील प्रभुपाद जी ने 1965 तक प्रयास किया, उनको कहीं सफलता नहीं मिली। This is actually 43 years of failures, 43। उसका श्रील प्रभुपाद जी ने 1965 के बाद जब जब 65 में जब श्रील प्रभुपाद जी यूएस से पहुंचे, यूएस से पहुंचने के बाद जब प्रभुपाद जी ने प्रीचिंग की, सो 1966 से लेकर के 1977 तक श्रील प्रभुपाद जी ने नवंबर में 77 में ही left this world for the spiritual world. He got great success, just 11 years and great success. लेकिन 43 इयर्स और के फेलियर्स हों या 11 इयर्स की ग्रेट सक्सेस हो, Srila Prabhupada ji he was not moved. ऐसे नहीं फेलियर से तो बहुत डिप्रेस हो गए, बहुत टेंशन में आ गए, एंग्जाइटी में आ गए, डिप्रेशन में आ गए, दवाई खा रहे हैं डिप्रेशन की, ना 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 ना। सक्सेस मिली तो बहुत घमंड आ गया उनको, ना ना ना। He was same before and he was same after receiving success, he was same. Actually जो 11 साल में जो उनको सक्सेस मिली है, दैट्स रियली एक्स्ट्राऑर्डिनरी। लेकिन श्रील प्रभुपाद जी ने सक्सेस में भी he was there as a devotee, he was chanting Hare Krishna, meeting everyone with love and affection. Wow. तो ऐसा व्यक्ति अगर कार्य करता है तो ये तो खैर सात्विक कार्य क्या है, तो सुपर डुपर सात्विक, ये तो ट्रांसेंडेंटल है, तो दिव्य कार्य है वास्तव में। तो इसीलिए Srila Prabhupada ji is an excellent example of this kind of activity. This is actually तो खैर कॉन्सेंट्रेटेड भक्ति है, it is more than सात्विक। पर यस, इवन सात्विक के जो सारे जो गुण हैं उनके अंदर कोई, he was not doing under सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण, beyond that, not for his own अहंकार कि ना मैं दुनिया का गुरु बन जाऊंगा, yes and I will become the guru of the world. नहीं, बस भगवान का संदेश मिल जाए दुनिया वालों को, भगवान और भगवान का संदेश पा करके लोगों का भला हो जाए, That's it, that was his only desire. तो अहंकार से रहित हैं। संकल्प भी लिया उन्होंने। Srila Prabhupada at the age of 77 he left India and then he went to USA. 77 की एज में, सॉरी 70 साल की उम्र में he was he left. So that phase, अगर 70 साल की उम्र का व्यक्ति, that is really an old age. कोई सोचेगा ऐसी 70 years old guy is now sitting और वो धूप सेक रहा होता, बस that's it. Srila Prabhupada ji उस वक्त कार्गो शिप में बैठ करके यूएसए गए भक्ति का प्रचार प्रसार करने के लिए। That means उनमें संकल्प भी था, उत्साह भी था उनके अंदर। वहां पर कहाँ रहेंगे, कहाँ क्या खाएंगे, कहाँ कोई कोई उनका वहां पर रिश्तेदार बैठा है, नहीं। He went to USA और उन्होंने भक्ति का प्रचार प्रसार शुरू किया with all enthusiasm and determination, सफलता असफलता के परे। और ऑफकोर्स अब जो उनको ग्रैंड जब जो सक्सेस मिली, now even MBA institutes के अंदर पढ़ाया जाता है इनकी केस स्टडी श्रील प्रभुपाद जी की, how this person, he just in 11 years he wrote more than 5,000 letters, okay, 7,000 letters, he accepted more than 5,000 disciples all across the globe. Uh, इन्होंने भगवत गीता के 700 श्लोकों के ऊपर वर्ड मीनिंग दिए, ट्रांसलेशन दी, परपोर्ट भी दिए। श्रीमद् भागवतम के 18,000 श्लोकों के ऊपर वर्ड मीनिंग दी, ट्रांसलेशन दिए, परपोर्ट भी दिए। चैतन्य चरितामृत 11,555 श्लोकों के ऊपर वर्ड मीनिंग दिया, ट्रांसलेशन दी, परपोर्ट भी दिए। इसके अलावा पूरी दुनिया में 14 बार उन्होंने भ्रमण भी किया, अलग जाकर मंदिर भी खोले, डिसाइपल्स भी एक्सेप्ट किए। What he did was really extraordinary. He also started one magazine, Back to Godhead magazine. One single man at the age of 70 he is doing. तो क्या डिटर्मिनेशन होगी, क्या उत्साह होगा श्रील प्रभुपाद जी का। Wow, what an acharya, and not for himself. He highlighted God. Unlike modern gurus who highlight themselves, he never highlighted himself. हम ऐसे कितने लोग जानते हैं कि हम श्रील प्रभुपाद जी के फॉलोअर हैं? सभी जानते हैं, ओ आप हरे कृष्ण वाले हैं, राइट? यस, हम हरे कृष्ण वाले हैं। श्रील प्रभुपाद जी ने इतनी ग्रेट सक्सेस के बाद भी खुद को हाईलाइट नहीं किया, उन्होंने हरे कृष्ण को हाईलाइट किया, भगवान के नाम को हाईलाइट किया। That's the greatness of Srila Prabhupada. Okay, जो कर्ता आ, कर्म तथा कर्म फल के प्रति आसक्त होकर फलों को फलों का भोग करना चाहता है, तथा जो लोभी, सदैव ईर्ष्यालु, अपवित्र और दुख सुख से विचलित होने वाला है, वह राजसिक रहता है। बेसिकली ऑपोजिट ऑफ सात्विक। जो कर्ता सदा शास्त्र के आदेशों के विरुद्ध कार्य करता है। आप चीज नोट करेंगे, जितनी भी एक्टिविटीज तमस में होती है उसमें एक चीज कॉमन है, शास्त्रों के विरुद्ध, against the shastras, that is tamasic. जो भौतिकवादी मटेरियलिस्टिक है वो हठी, that means is very stubborn, कपटी, हाँ यानी कि बहुत जालसाज है वो, करता कुछ और है, बोलता कुछ और है, दिखाता कुछ और है, सो he is a pretender. तथा अन्यों का अपमान करने में पटु है, दूसरों का अपमान करना अच्छा लगता है उसको, गंदे शब्द सुनाना, ताकि हृदय के अंदर गंदे शब्द बोल के उसको दुख मिलता है तो मुझे सुख मिलता है, आह ठंड बह गई, रो दिया, हाँ आओ मीटिंग में आओ, आओ जरा मीटिंग में आओ जरा, बात करनी तुमसे। वहां पर ऐसी मीटिंग ली, उसके रुला दिया उसको, पत्नी को ऐसा सुनाया रुला दिया उसको, हस्बैंड को ऐसा सुनाया रुला दिया, बच्चों को ऐसा सुनाया, अरे they deserve this, they deserve. अन्यों को कष्ट पहुंचाने में, हाँ आलसी होते हैं जो, आलसी, सदैव खिन्न, हमेशा चिड़चिड़े तथा काम करने में दीर्घसूत्री। कल करते हैं यार, प्रोक्रेस्टिनेशन, कल करें इसको, कल करते हैं भाई ये। हेलो, प्रोक्रेस्टिनेशन इज आल्सो तामसिक, ठीक है जी, दीर्घसूत्री। तब ये तमोगुणी कहलाते हैं वास्तव में। तो all these wonderful qualities are there in the people who are tamasic. तो कर्ता के बारे में चर्चा चल रही है अब, ठीक है जी। ओके, हे धनंजय, अब मैं प्रकृति के तीनों गुणों के अनुसार तुम्हें विभिन्न प्रकार की बुद्धि तथा धृति यानी डिटर्मिनेशन के विषय में विस्तार से बताऊंगा, तुम इसे सुनो। ओके, तो बुद्धि भी जो होती है, इंटेलिजेंस, दैट इज आल्सो सात्विक, राजसिक, तामसिक, और धृति यानी डिटर्मिनेशन जो होती है दैट इज आल्सो सात्विक, राजसिक, तामसिक। तो आइए देखते हैं भगवान क्या बता रहे हैं इस बारे में। हे पृथा पुत्र, वह बुद्धि सतोगुणी है जिसके द्वारा मनुष्य यह जानता है कि क्या करणीय है और क्या नहीं है, मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अगर ये नॉलेज अगर मेरे को मिल, मिलती है, दैट नॉलेज, सो दैट वो जो बुद्धि है दैट इज सतोगुणी। आम, किससे डरना चाहिए? पाप से डरना चाहिए। और किससे नहीं डरना चाहिए? भक्ति से नहीं डरना चाहिए, ठीक है। आ, क्या बांधने वाला है और क्या नहीं बांधने वाला है और क्या मुक्त मुक्ति देने वाला है, जब ये व्यक्ति को देख पाता है, ऐसी बुद्धि जो है वो होती है सात्विक, सत्वगुणी बुद्धि होती है। हे पृथापुत्र, जो बुद्धि धर्म तथा अधर्म, करणीय तथा अकरणीय कर्म में भेद नहीं कर पाती, वह राजसी है। क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए पता नहीं जी। सुबह जल्दी उठना चाहिए, हाँ उठना भी चाहिए, वैसे नहीं भी उठ सकते, आराम से उठना चाहिए। ब, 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 अच्छा ये नाम लेना चाहिए, नाम अभी क्या लेंगे जी, वो, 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 वो बुढ़ापा में लेंगे। तो क्या करना है क्या नहीं करना है पता ही नहीं, ठीक है जी। तो ऐसे जो लोग होते हैं वो राजसिक होते हैं। तो क्या धर्म है क्या अधर्म है, दे हैव नो आइडिया। तो ऐसे लोग राजसिक होते हैं, उनकी बुद्धि राजसिक होती है। जो बुद्धि मोह तथा अहंकार के वशीभूत होकर के, okay, out of illusion and ego के वशीभूत होकर अधर्म को धर्म तथा धर्म को अधर्म मानती है और सदैव विपरीत दिशा में प्रयत्न करती है, वह तामसी है। राजसिक के साथ ये उसको पता नहीं है यार धर्म क्या है अधर्म क्या है, क्या करनी है क्या करनी है। तामसिक तो और बुरा है, जो अधर्म है उसको अधर्म मानते हैं। जैसे कई लोग हैं वो कहते हैं ये क्या मूर्ति पूजा, this that well this is, ये तो ये तो ये तो गुनाह है, ये तो शिर्क है, ये तो ये तो ये तो, ये तो गलत है, ये तो अच्छा जो अच्छा जो जो नहीं करना चाहिए वो करेंगे, दु, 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 तो जो नहीं करना चाहिए वो कर बैठते हैं और जो करना चाहिए वो नहीं करते। तो ऐसी जो बुद्धि है जो कि हमें ये पुअर सेंस ऑफ डिस्क्रिमिनेशन देती है, दैट इज बेसिकली तामसिक, ठीक है जी, ऑलराइट। और अधर्म को धर्म मानती है, धर्म को अधर्म मानती है, ये दैट इज आल्सो तामसिक बुद्धि। हे पृथा पुत्र, जो अटूट है, जिसे योगाभ्यास द्वारा अचल रहकर धारण किया जाता है और जो इस प्रकार मन, प्राण तथा इंद्रियों के कार्यकलापों को वश में रखती है, वह धृति सात्विक है, अटूट होती है। Determination, now we are discussing about determination, ठीक है जी। तो ऐसी डिटर्मिनेशन जो योगाभ्यास द्वारा अचल, अनशेकेबल डिटर्मिनेशन। और जो इस प्रकार से मन, प्राण और इंद्रियों के कार्यकलापों को वश में रखती है, that is determination in mode of goodness. तो अगर हम न्यू ईयर रेजोल्यूशन लेते हैं, so somewhere we are to ask ourselves कि क्या मैं ये फिल्टर को पास कर रही हूँ मेरी डिटर्मिनेशन। अगर डिटर्मिनेशन फील हो, फेल अगर हो रही है माय न्यू ईयर रेजोल्यूशन, लेकिन वो फेल हो गए, सर कहीं ना कहीं आप इसमें देखो जरा ये धृति, that means determination might not be sattvic. अब राजसिक कैसी होती है? लेकिन हे अर्जुन, जिस धृति यानी डिटर्मिनेशन से मनुष्य धर्म, अर्थ तथा काम के फलों में लिप्त रहता है वह राजसी है। मोक्ष नहीं आया इसके अंदर। ये वैसे ये जो चैप्टर है दिस इज मोक्ष योग, तो लेकिन इसमें मोक्ष की बात नहीं आई। अब इसमें है क्या जी, आ, कि, किस पे लगी हुई बुद्धि वाला जो डिटर्मिनेशन है, डिटर्मिनेशन उसके लिए है, well I should do my duties, why, so that I can earn money. अर्थ ये है धर्म, अर्थ। अरे मनी क्यों चाहिए sir? So that I can enjoy life man, sense gratification, यानी कि काम, मटेरियलिस्टिक डिजायर्स। तो इसीलिए जो धर्म, अर्थ और काम के फलों में लिप्त रहती है वह राजसी बुद्धि। अब मोक्ष की इसमें बात ही नहीं आई ना। ड्यूटीज, मनी, सेंस ग्रेटिफिकेशन, इंद्रिय तृप्ति, इंद्रिय भोग करो, दैट्स इट. इसी के इसके परे बुद्धि सोचती नहीं कुछ, भोग करना भाई, क्या उसके लिए क्या चाहिए? रोकड़ा, रोकड़े भी क्या करना पड़ेगा? था मेरी ड्यूटी है भाई सर, आत्मा की ड्यूटी सर किनारे करो, शरीर की ड्यूटी ओनली, बस दैट्स इट. ऐसी बुद्धि राजसी कहलाती है। हे पार्थ, जो धृति स्वप्न, भय, शोक, विषाद तथा मोह के परे नहीं जाती, ऐसी बुद्धि दुर्बुद्धिपूर्ण धृति तामसी कहलाती है। जो सपनों के आगे जा ही नहीं पा रही, कल हम जरूर उठेंगे, अगले दिन भी सोए हुए हैं जी। अब उसके नहीं नहीं मैं आज तो नहीं उठ पाया यार, क्यों मैं इतना आलसी हूँ, मैं इतना आलसी हूँ, मैं सुबह उठ ही नहीं पाता, मैं क्या करूँ, कल से मैं पढ़ूंगा, नहीं पढ़ पाए, मैं नहीं पढ़ पा रहा, मैं नहीं पढ़ पा रहा, मैं सुबह उठना था मैं नहीं उठ पा रहा, मैं नहीं उठ पा रहा। तो ये दुखी रहेंगे, शोक, विषाद। Determination doesn't go beyond dreaming. बस सपना ही देख पाते हैं, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन, एक दिन हम सफल होंगे, एक दिन हम सफल होंगे, लेकिन पता नहीं कब सफल होंगे यार। So it doesn't go beyond dreaming. So that is दुर्बुद्धि है वो, ऐसी डिटर्मिनेशन जो है वो तामसिक होती है। ओके, तो ये डिस्कशन अबाउट डिटर्मिनेशन। आगे बढ़ते हैं, भगवान देखें और क्या बता रहे हैं। हे भरतश्रेष्ठ, अब मुझसे तीन प्रकार के सुखों के विषय में सुनो। That means happiness is also in mode of goodness, passion and ignorance. ठीक है जी, जिनके द्वारा बद्ध जीव भोग करता है और जिसके द्वारा कभी कभी दुखों का आ, अंत हो जाता है। तो क्या है देखते हैं जी। जो प्रारंभ में विष जैसा लगता है लेकिन अंत में अमृत के समान, और जो मनुष्य में आत्म साक्षात्कार जगाता है वह सात्विक सुख कहलाता है। जो, जो शुरू शुरू में जो है it is not so good. ठीक है जी। सो बिगिनिंग क्या है, एंड क्या है, ये देखेंगे। तो अभी हम जो चर्चा कर रहे हैं वो हैप्पीनेस के बारे में चर्चा कर रहे हैं जी।
Happiness can be in goodness, यानी कि सतोगुण में हो सकती है, रजोगुण में हो सकती है, या तमोगुण में हो सकती है, इन इग्नोरेंस। तो जो गुडनेस वाली जो होती है, इसका एक पार्ट है जो कि बिगिनिंग वाला है, and the way it ends. तो जो गुडनेस वाली जो एक्टिविटीज होती है, जो, जो सुख होता है वो जब हमें प्राप्त होता है, ये शुरू शुरू में बेटर होता है, लेकिन बाद में ये स्वीट होता है। That is the सुख इन मोड ऑफ गुडनेस। अच्छा, और साथ ही आत्म साक्षात्कार की ओर लेकर के जाता है हमें। It inspires us for sense, for for self realization, not for sense gratification, for self realization. तो शुरू शुरू में जो बिटर होता है, ओके, लेकिन बाद में बहुत टेस्टी होता है, बहुत स्वीट होता है। That is sattvic and it inspires us. इसका जो अल्टीमेट जो कंक्लूजन निकलता है, इसका जो उद्देश्य होता है, जो लक्ष्य होता है इसका, what's the goal of this activity, that is self realization. Okay, अब इसके अलावा फिर राजसिक एक्टिविटीज है, जो राजसिक सुख होता है वाला वो कैसा होता है? तो जो सुख इंद्रियों द्वारा उनके विषयों के संसर्ग से प्राप्त होता है, भोग करना बेसिकली मोटा मोटा, ठीक है, और प्रारंभ में अमृत तुल्य होता है, बहुत मजा आया यार, बहुत मजा आया भाई, बहुत मजा आया यार, मैं डेट मारी उसके साथ, मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। उसके बाद फिर अंत में विषय तुल्य होता है, बाद में बंदा भुगत रहा होता है, यार मैं क्या किया यार, मैं कितना मूर्ख था भाई। शुरू शुरू में आपने जो मजा किया, बाद में जाकर वो लगा सजा, उसको बोलते हैं रजस। So in the beginning it is very sweet, हम घूमे फिरे, ऐश की, खाए पिए, दारू शारू, ये वाह यार मस्ती वस्ती मैन वाह, लेकिन बाद में बहुत पछतावा हुआ यार, वो गलत किया हमने भैया बहुत, बाद में लेकिन बेटर हो जाता है वो। और इसका लक्ष्य होता है बेसिकली सेंस ग्रेटिफिकेशन। ये होता है सुख जो कि राजसिक कहलाता है। ओके, और जो सुख आत्म साक्षात्कार के प्रति अंधा, ठीक है जी, और प्रारंभ से लेकर के अंत तक मोह का कारण, और जो निद्रा, आलस्य तथा मोह से उत्पन्न होता है वह तामसी कहलाता है। ठीक है जी, तो ये ये सारा जो है बिटर ही रहता है, लगता है कि स्वीट है पर ये शुरू में भी बिटर ही होता है ये, because it is born out of illusion. हमें लगता है कि हाँ ये सुख है, सुख है, सुख है, सुख है, लेकिन at the end also it is bitter. और लक्ष्य अल्टीमेटली होता क्या है? वेल it is, इसका उल्टा होता है, यानी that means anything which is against against self realization.
That is basically तामसिक। जैसे नींद है बेसिकली, लगता है यार नींद का सुख बहुत अच्छा है यार, पर एक्चुअली नींद का सो जाते हैं उसके बाद तो घंटों घंटों बीत जाते हैं, हमें ऐसा लगता है मैं, मैं पल प्रतिपल एंजॉय कर रहा हूँ, नहीं घंटों बीत गए। So that ways it appears that it is सुख बट it is not. दारू पीना, शराब पीना, लगता है अरे बस सुख है सुख है सुख है, पर ऐसी क्या, दारू ऐसी कड़वी होती है, पर लोग पी रहे हैं, that's it. So that is, ये जो सुख है वो तामसिक सुख है बेसिकली, ठीक है। ऑफ कोर्स अब जो भक्ति है उसकी शुरुआत होती है गुडनेस, यानी in the beginning it may appear bitter कि आपको सुबह जल्दी उठना पड़ रहा है, व्रत रखने पड़ रहे हैं, भगवान का नाम लेना पड़ रहा है, पर लेकिन बाद में वो जो है अच्छा लगता है, ठीक है। लेकिन अगर हम दिव्य भक्ति की बात करें, ठीक है, then actually that happiness is beyond all of this. जो प्रेम भक्ति की जो हैप्पीनेस है वो आ, शुरू में भी स्वीट होती है, बीच में भी स्वीट होती है, and the result is Prem, divine love. तो जब भक्ति है तो शुरू से लेकर आखिर तक स्वीट ही स्वीट ही स्वीट है of course, but that's prema bhakti, that's divine. शुरू में भी स्वीट, बीच में भी स्वीट, आखिर में भी sweet. Bhakti is like that, and that is actually that results in divine. That's the goal, that's the goal of this. तो ये लेकिन प्रेम भक्ति है, but in the beginning we do satviki bhakti, so it appears to be little bitter, क्योंकि हमारी पुरानी आदतें छूट रही होती हैं, ओहो पसंद नहीं आ रहा होता हमें, but that's a way actually, that's real sukha, that is transcendental. इस लोक में, स्वर्ग लोकों में या देवताओं के मध्य में कोई भी ऐसा व्यक्ति विद्यमान नहीं जो प्रकृति के तीन गुणों से मुक्त हो। तो बड़े विरले होते हैं जो भाई इस सुख का आस्वादन कर पाते हैं, बड़े विरले होते हैं। तो तो स्वर्ग वाले भी जो है वो भी अगर सुख का भोग कर रहे हैं, that is more in passion, जो कि वहां जो भोग है स्वर्ग के अंदर, because they are more driven by with the goal of sense gratification, इंद्रिय तृप्ति की भावना से कर रहे हैं। तो इस जगत के अंदर सारे के सारे सुख जो है प्रकृति के तीन गुणों में ही आ रहे हैं, भगवान बता रहे हैं। ओके, तो ये तो होगी सुख की चर्चा। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए भगवान और क्या बता रहे हैं। हे परंतप, ब्राह्मणों, क्षत्रियों, वैश्यों तथा शूद्रों में प्रकृति के गुणों के अनुसार उनके स्वभाव द्वारा उत्पन्न गुणों के द्वारा भेद किया जाता है। ओके, ये आ गया भैया जातिवाद का मुद्दा। हम्म, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। हम्म, अब इनके बारे में चर्चा करेंगे कि एक्चुअली ये होते क्या है, इनकी क्या है क्वालिटीज हैं, ठीक है जी। तो यूजुअली वैसे जो ब्राह्मण होते हैं, so those who are actually in mode of goodness, जो गुडनेस में होते हैं उनको बोलते हैं ब्राह्मण। अब मैं ये नहीं बोल रहा कि जो ब्राह्मण है वो गुडनेस में, मैं बोल रहा हूँ जो गुडनेस में होते हैं they are naturally they are Brahmins. जो गुडनेस में भी हैं प्लस पैशन भी होता है उनके अंदर, ऐसे लोग जो होते हैं they are known as Kshatriyas.
और इसके अलावा जो वैश्य होते हैं, they are more driven by the sense of the goodness हो गया, ये गुडनेस एंड पैशन हो गया, they are more driven by passion, they are known as the Vaishyas. ये वैश्या नहीं है, ये विच इज प्रोस्टिट्यूट, ये वैश्य मींस मर्केंटाइल क्लास और business class, they are more driven by passion, profit profit profit, मुनाफा कैसे हो जी, ठीक है जी। और इग्नोरेंस में जो होते हैं primarily they are known as Shudras, ठीक है जी। ओके, ये तो हो गया। अब जैसे अब ये बात आती है ना, अभी जो सबसे जो बड़ा कॉमन चीज जो आती है that is known as caste system. पर एक्चुअली ये कास्ट सिस्टम नहीं है, ये जो है it is known as the division of labour as per one's own nature, ठीक है जी। और आपको सब जगह मिलेंगे, ये आपको सब जगह मिलेंगे। सो बेसिकली ब्राह्मण्स जो होते हैं they are known as educators in the society. तो जो एजुकेटर्स हैं, ठीक है, so they are in mode of, they are supposed to be in mode of goodness, because बिना मोड ऑफ गुडनेस के वो एजुकेट कर ही नहीं सकते। जो एजुकेटर्स हैं या प्रीस्टली क्लास है, those who are priest like that, so ये they are in mode, they are the Brahmins. Kshatriyas, they are the administrators. Okay, so that's good, administrators भी हो गए। This is business class people, and business करते हैं, they live on profit, and they are known as the service executors actually. Okay, so आप किसी भी सोसाइटी में देखा जाए, चाहे वो भारत हो या यूएसए हो या पाकिस्तान हो, चाइना हो, सब जगह पर आपको एजुकेटर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स और business class people and service executors मिल जाएंगे। बेसिकली एजुकेटर्स जो होते हैं ये इनको भी एजुकेट करते हैं, इनको भी एजुकेट करते हैं, इनको भी एजुकेट करते हैं, एजुकेटर्स होते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर्स के अंदर में काम कर रहे होते हैं mercantile people, business class people जो होते हैं, they are working under administrators. और जो बिजनेस क्लास लोग होते हैं वो अपना बिजनेस करते हैं, so they get their things done by the service executors. तो ये जो नैरेटिव है, शूद्र है, ये शूद्र है, एक्सक्यूज मी सर, शूद्र होना कोई गलत बात नहीं है। शूद्र is just a class of people who are executing the services, जिसको प्लान किया है बिजनेस ने as per the administrators, educated by the the educators. तो इसलिए सोसाइटी जो है वास्तव में ये ऊंच नीच वाला भाव नहीं है। एक्सक्यूज मी सर, ये शूद्र, ये बेसिकली जो कास्ट सिस्टम है, ये जो बोला था caste system, no it is not really caste system, इसको बोलते हैं वर्ण सिस्टम।
ये वर्ण यानी कि व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार प्रोफेशन चुन सकता है। मेरा स्वभाव अगर बीइंग एन एजुकेटर है, I should become an educator. जरूरी नहीं मुझे बिजनेस करना पड़े, नौकरी करनी पड़े, नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा स्वभाव है to be a businessman, okay, choose your business accordingly, that's that's perfectly okay. जो सर्विस एग्जीक्यूटर्स हैं, दे आर शूद्रास। तो ये जो है ना, शूद्र कहीं का ना हो, तो ये सब हमने मूवीज वगैरह देख देख करके ना इसका हमने डिस्टॉर्टेड वर्जन पढ़ा हुआ है। Basically this is the distorted version, the distorted version of this varna system का डिस्टॉर्टेड वर्जन है कास्ट सिस्टम, ऊंची जात नीची जात, दिस एंड दैट। पर एक्चुअली देखा जाए ये we choose this, that's it. और देखिए अगर मैं इंग्लिश में बोलता हूँ ना, it is absolutely fine. So there are educators and there are administrators and there is business class and as well as there are service executors, you know. Uh, is that okay? Oh yeah, that, that's, that's perfectly fine. Alright, मैं इसको थोड़ा हिंदी बोल रहा हूँ सर। सर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। What? This is caste system. नहीं सर, कास्ट सिस्टम नहीं है। This is known as varna system. That means आप अपने स्वभाव के अनुसार अपना प्रोफेशन चुन सकते हैं। आजकल क्या होता है, सबको बेटा तेरे को बीटेक करनी पड़ेगी, भराओ इसके एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म्स, करना पड़ेगा। भले उसका स्वभाव वो नहीं है, पर क्योंकि अब एक सोसाइटी में अब बना हुआ है, अगर एक, एक नैरेटिव बना हुआ है, नहीं नहीं सबको हमें डॉक्टर इंजीनियर ही बनाना है, तो बच्चे अपने स्वभाव के अनुसार अपना प्रोफेशन चुन ही नहीं पाते। So varna system is not really caste system, it is you is it is choosing your profession as per your inclination, जैसा आपका स्वभाव है एक्चुअली। और ऐसा नहीं कि जो तो जो जो शूद्राज हैं they are they are very bad, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। Because actually the way they earn their salary that is also there. जो ब्राह्मण्स होते हैं they live on charity, charity, they live on taxes. जो वैश्य कम्युनिटी होती है they live on profits, और जो शूद्र होते हैं they live on salary. So that means even a software engineer is also a shudra. तो हम क्या क्या बोलेंगे, सॉफ्टवेयर इंजीनियर कहीं के धत निचली जाति, ऐसा बोलते हैं हम कभी नहीं। Being a software engineer, even there are many doctors as well, they take salary, so they are basically service executors. तो क्या हम उनको मानी तो निचली जाति का? No, absolutely not, they are executing their services. और कोई बोलता है अच्छा तो मतलब ये तो तमोगुण में होता है। वेल, अगर वो in case they do not have knowledge about the absolute reality, ठीक है, तो that ways they are known as in tamas. Otherwise if they know that कि मैं ये जो कर रहा हूँ, okay, and I am I am earning this money as well for a higher cause, तो ऐसा व्यक्ति externally as profession may be seen as in ignorance, but that person can be transcendental. There are many devotees, they are also getting salary, काम करते हैं, they get money. So they are, and they are spiritualists, they chant Hare Krishna, they read Bhagavad Gita, they are also spreading Bhagavad Gita, but they are salaried people actually. But are, are they in ignorance and they are Shudras, Shudra कहेंगे ना होता, शूद्र शूद्र, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
तो इसीलिए इनको लेकर के जो भ्रांतियां हैं, which is a distorted version of caste system, जिसको लेकर के लोग अक्सर बात कर रहे होते हैं, हिंदू हिंदू धर्म है क्या, अरे हिंदू धर्म तो ये जातिवाद को बढ़ावा देता है। एक्सक्यूज मी सर, ये जातिवाद का बढ़ावा नहीं है। This is choosing your profession as per your nature. This is so logical. और ये सब जगह पर है। इट इज जस्ट वहाँ टर्म ये इस्तेमाल नहीं होती कि वहाँ ये ब्राह्मण वाली टर्म इस्तेमाल हो या क्षत्रिय वाली टर्म इस्तेमाल हो, वैश्य और शूद्र। They may say well educators and administrators and business class and service executors, but they all are required. They all are required. तो इसीलिए जो सोसाइटी होती है उसमें सबके सब रिक्वायर्ड होते हैं। Now in the society we see कि ये जो कार्य कर रहे हैं दे एक्ट लाइक, जैसे जो जो ब्राह्मण्स हैं, so they are the head of the society. क्योंकि शरीर में जो कुछ भी कार्य होता है वो बुद्धि से होता है, सर से होता है, लाइक that. जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं they are known as the hands of society. जैसे एडमिनिस्ट्रेटर्स क्या करते हैं, रक्षा भी करते हैं, राइट। तो उस तरह से हाथों से रक्षा होती है, शरीर की रक्षा हम करते हैं तो हाथ से कर पाते हैं। So they are hands of society. जो बिजनेस क्लास है, वैश्य क्लास है, they are the belly और स्टमक ऑफ सोसाइटी। ओके, और जो सर्विस एग्जीक्यूटर है they are the legs of society. तो अक्सर लोग बोल देते हैं कहीं जो जो जातिवाद को जो हाईलाइट करते कहते हैं ये देखो जातिवाद, जो शूद्र है उनको बोल रहे हो तुम, ये वो टांगे हैं, वो टांगे। एक्सक्यूज मी, बॉडी के अंदर अगर कोई कार्य हो पाता है, वो कार्य कैसे होता है, हम जगह पे पहुंचते हैं, यहाँ चलते हैं, वहाँ चलते हैं, हम टांगों का इस्तेमाल करते हैं, रक्षा करते हैं, अपने हाथों से इस्तेमाल करते हैं। पूरे शरीर में अगर पोषण जाता है तो पेट से जाता है। सो मनी अगर जा रही है, अगर मनी अगर एडमिनिस्ट्रेटर के पास भी आती है तो वैश्य क्लास से आती है, अगर एजुकेटर के पास भी चैरिटी जाती है तो वैश्य से आती है, अगर सैलरी जाती है तो वैश्य से आ, जाती है। So that's why they are known as the stomach. Stomach से पोषण जाता है पूरे शरीर के अंदर। यहाँ ये नहीं कि जो लेग्स हैं वो तो नीचे हैं, जो सर है वो तो ऊपर है, जो हाथ है वो बीच, मतलब ये जातिवाद। एक्सक्यूज मी सर, एक्सक्यूज, थोड़ा यार अपना आईक्यू का इस्तेमाल करो यार, इतना मतलब मंद, मंद बुद्धि बंद बुद्धि कैसे हो सकते हो आप? How can be you be so brainless? Head is there to to get knowledge, तो इसलिए ये नॉलेज सेंटर है। So that's why they are known as, इनको हेड से काउंट से इंडिकेट किया जाता है। हैंड्स जो है रक्षा करते हैं, जो स्टमक है it is there to give nourishment to the body, okay, so they also give money to all other sectors, the business class people. So और जो सर्विस एग्जीक्यूटर्स हैं basically they are the legs, because अगर चीजें मूव होती हैं या जैसे बॉडी मूव होती है वो लेग्स की वजह से होती है, तो इस वजह से चीजें मूव होती हैं तो Shudras, that means the service executors उनसे होती हैं। ये जो टर्म है ना शूद्र, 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 एक्सक्यूज मी, इसको थोड़ा पॉजिटिव लेकर के आना है। They are Shudras. शूद्र का मतलब है दे आर सर्विस एग्जीक्यूटर्स. जिस तरह सर्विस एग्जीक्यूटर में क्या सा फीलिंग आती है, वाओ सच अ नाइस टर्म यार, सर्विस एग्जीक्यूटर्स, वाओ। सो बस को हिंदी में बोलना है शूद्रास। तो शूद्र के को जो लेके जो भावना है ना, ये तो निचली जाति का है, ये भावनाएं थोड़ी किनारे करनी पड़ेगी, because that is the part of the caste system, not varna system. Everyone is respected. Brahmins are respected, Kshatriyas are respected, Vaishyas are respected, Shudras are respected. They all have their roles to perform.
तो इसीलिए जो जातिवाद का जो कॉन्सेप्ट है, इट इज एब्सोल्युटली फेक। जैसे ये तो बिल्कुल वैसे हो गया, मान लिया आपके घर का परिवार कोई व्यक्ति है, उसने पत्थर लिया, उसने किसी खिड़की फोड़ दी और वो व्यक्ति बाहर आया, कहता है ओह ये मेहता साहब का परिवार का लगा था ना वो, ये मेहता लोगों का परिवार सब के सब बदमाश लोग हैं, ये लोग खिड़कियों, ये खिड़कियां तोड़ते हैं। Is it right? No. इस तरह से अगर, अगर सनातन धर्म के या हिंदू समाज के अंदर कुछ ऐसे बेवकूफ़, निहायती बेवकूफ़, बुद्धिहीन लोग, मंद, मंद बुद्धि, बंद बुद्धि लोग, अगर उन्होंने caste system which was the distorted version of the varna system, उसको अगर उन्होंने प्रैक्टिस किया और लोगों का शोषण किया, लोगों को इंसल्ट किया, तो इसका मतलब ये नहीं कि that this is the core of our Sanatan Dharma ना, this is our Sanatan Dharma where we can choose our profession and everyone has their own respect. That's it. और आप स-, देखिए ना, सैलरी वाला जो है शूद्र है, that means दुनिया के अंदर actually 99.99% people are Shudras. They are service executors actually, uh, being, being hired by the business class people who also give, uh, get protection from the administrators and also give taxes to the administrators. Okay, and they are the educators. क्या दिक्कत क्या है इसके अंदर? कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसीलिए that phase ये कास्ट सिस्टम का ये जो मनोभावना है, we have to come out of this, come out of this. और ये, ये वर्ण सिस्टम है और ये जो है इसको बोलते हैं social order. Okay, this is the social order of the society. So this was about the social order. इसके अलावा फिर स्पिरिचुअल ऑर्डर भी होता है सोसाइटी के अंदर। तो what, so what is spiritual order, जिसके अंदर आते हैं ब्रह्मचारी आश्रम। So this is ashram basically. आश्रम के अंदर आएंगे, there is brahmachari ashram, there is grihastha ashram, there is vanaprastha ashram, and then there is sannyas ashram. Okay, so ideally it is expected कि 25% of life we should live in brahmachari ashram, 25% we should live in grihastha ashram, and then 25% of life we should live in vanaprastha life, and then 25% in sannyas life. In this way we should live 100% of our, our, our lives in all of them. So this, this is known as the ashram division. So किस तरह से, uh, ये जो आश्रम है, they are also connected to the, the varna, which is a social order. ठीक है जी। So ये तो हो गया स्पिरिचुअल ऑर्डर हो गया। स्पिरिचुअल ऑर्डर जो है सोशल ऑर्डर से कनेक्टेड है, which means, uh, there are also Brahmins, Kshatriyas, Vaishya, and then Shudras, which are service executors. That's it. Okay, so अगर इसका हम मैट्रिक्स लेके चलें अगर, हम्म, So we see that how they are connected to each other. Actually, uh, जो Brahmins हैं, they should live their life as brahmachari, then as a grihastha, and then as a vanprastha, and then they should also take sannyas. जो क्षत्रिय स्वभाव के लोग होते हैं बेसिकली, उनको क्या करना चाहिए? They should live like a brahmachari, okay, then they should, uh, then 25%, then they should live as grihastha, and then they should just stay as vanprasthi, but not sannyas. They should not, because जो उनका स्वभाव रहा है वो संन्यास के लिए बहुत उपयुक्त नहीं है। And that's why we see that even, um, the Pandavas, even though they are liberated souls, but उन्होंने भी वर्णाश्रम धर्म को पालन किया इस तरह सिखाते हुए कि okay, because we are Kshatriya, so they went for vanprastha life, but not sannyas life. Uh, अब जो वैश्य होते हैं, basically those, those who are business class people, they live first 25% जो लाइफ है उनकी वो रहते हैं as a brahmachari, and then they stay as grihastha only. They do not go for vanprastha life, rest of the life they live grihastha. And those who जो कि शूद्र स्वभाव वाले होते हैं, they live only in grihastha life with no brahmachari life, no vanprastha life and no sannyas life. Okay, so हम देखिए इस दुनिया के अंदर जितने भी लोग हैं, they are mostly they are executors, that means they are service executors. और इसलिए ब्रह्मचारी आश्रम में they are not very comfortable, आना भी नहीं चाहते, and of course in, in case there ऐसी सुविधा भी हो, even then they do not come, क्योंकि उनका स्वभाव है। पर इस तरह से जो सोशल ऑर्डर है, ये सोशल ऑर्डर है basically, it is connected to the spiritual order. So in this way the life should be. तो इसीलिए भगवान हालांकि यहाँ वर्ण की चर्चा कर रहे हैं, आश्रम की चर्चा इसमें नहीं कर रहे हैं, लेकिन वर्ण और आश्रम जो है they are interconnected. So this is the matrix and interconnection between the two. Alright, तो आगे बढ़ते हैं। भला भगवान इनके बारे, इनके गुणों के बारे में क्या बता रहे हैं, ठीक है। So those who are Brahminical in nature, ठीक है, यानी कि जिनका नेचर ही होगा ब्राह्मणिकल नेचर होगा, तो उनमें क्या क्या क्वालिटीज होंगी। सो, यानी कि अब ये जो डिवीजन है अबाउट the ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, जो कि वर्ण के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, it is based on qualities not birth. I repeat, based on qualities not birth. So शांति प्रियता, हम्म, आत्मसंयम, that means self control होता है उनका, तपस्या का स्वभाव होता है, पवित्रता प्योरिटी का स्वभाव होता है, सहिष्णुता, सत्यनिष्ठा, ज्ञान, विज्ञान तथा धार्मिकता, ये सारे स्वाभाविक गुण हैं जिनके द्वारा ब्राह्मण कर्म करते हैं। तो ये नहीं लिखा कि ना जो ब्राह्मण होते हैं उनको ये बेसिकली ये क्वालिटीज वाला व्यक्ति ना ये ब्राह्मणिकल माना जाएगा। तो भले ही जन्म से हम बोले ये तो ऊंची जात नीची जात, एक्सक्यूज मी सर, ये जन्म से नहीं होता। जैसे कई लोग मानते हैं अच्छा आप, आपका नाम क्या, आपकी कास्ट क्या है, अच्छा ये फला फला आपकी कास्ट है, एक्सो वाइक्सा वो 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 रिया, ओ ये तो शेड्यूल्ड कास्ट होते हैं, ये तो अच्छा अच्छा ठीक है, मतलब नीची जाति वाले लोग हैं आप। एक्सक्यूज मी यार, ये मतलब ये ऊंची जाति नीची जाति, this is all illusion actually.
The one who is having these qualities, तो ऐसे व्यक्ति जिसके अंदर ये क्वालिटीज हैं, so that person is actually Brahminical. Okay, वीरता, शक्ति, संकल्प, सो बेसिकली हीरोइज्म हो, जिसमें शक्ति हो, संकल्प हो, दृढ़ता हो, दक्षता हो, एक्सपर्टीज हो, युद्ध में धैर्य हो, उदारता हो, नेतृत्व हो, लीडरशिप हो, तो ऐसे लोग क्षत्रिय कहलाते हैं। ठीक है, जिन तो जो ऐसी क्वालिटी के साथ बॉर्न हुए हुए हैं। एक्चुअली पहले ना एस्ट्रोलॉजिकली देखा जाता था कि किसी व्यक्ति का स्वभाव क्या होगा और उसके अनुसार फिर उसको ट्रेनिंग दी जाती थी। सो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का जो हमने डिवीजन पढ़ा, बेसिकली वो उसके हिसाब से उसको ट्रेनिंग दी जाएगी जैसा कि उसका स्वभाव है। एज पर एस्ट्रोलॉजी उसका चार्ट देखेंगे, ओके, उसके उसके और कुछ एक्टिविटीज़ भी होती हैं, इसमें देखते हैं कि बच्चा स्वाभाविक रूप से क्या करता है। सो, उसकी एक्टिविटीज़ को देख करके then it will decide, oh ये इसका जो स्वभाव है तो क्षत्रिय स्वभाव है इसका, तो ठीक है गुरुकुल में इसको ट्रेनिंग फिर हम क्षत्रिय वाली देंगे। और फिर बच्चों को अच्छा भी लगता था that I am going to learn something which is as per my nature, wow. तो सो जिसमें ये क्वालिटीज हैं, यानी कि वीरता, शक्ति, संकल्प, दक्षा, युद्ध, दक्षता, एक्सपर्टीज है, युद्ध में धैर्य है, उदारता है, मैग्नानिमिटी है, बड़े दिल के हैं, दान देते हैं, this that, so that is Kshatriya. नेतृत्व, लीडरशिप की क्वालिटी, तो ये क्षत्रियों के स्वाभाविक गुण है। ठीक है जी। कृषि करना, देखिए जो वाणिज्यम यानी कृषि, गोरक्षा, वाणिज्यम, तो कृषि करना, गोरक्षा करना, व्यापार करना, हाँ, वैश्यों के स्वाभाविक कर्म है और शूद्रों का कर्म है श्रम तथा अन्यों की सेवा करना। तो basically they are service executors. तो इसीलिए हम देखते हैं कि जो जो वर्णाश्रम है उसके अंदर जो शूद्र हैं दे आर हेल्पिंग अदर्स, जो वैश्य हैं they are supplying money to everyone, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं they are protecting everyone, और जो ब्राह्मण है they are educating everyone, but everyone is serving other person. तो इस प्रकार से जो वर्णाश्रम है ये कंप्लीट हुआ था। तो ये वैश्य की क्वालिटीज हैं, हम चर्चा करें। So this is business class people. So उनका प्राइमरी क्वालिटी क्या होनी चाहिए? कृषि करना। अब जो कृषि के को लेकर के ऑफकोर्स जो फार्मर्स थे हमेशा हतोत्साहित रहे, because बिचौलिए हुआ करते थे, सारा पैसा वही लेके जाया करते थे। सो किसान जो है बहुत दब गया। पर ऑफकोर्स अब अच्छे कानून आ रहे हैं जिससे कि लोगों को एनकरेजमेंट मिलेगी। ओके, नो बिचौलिया, I can just have my my crop, उसको मैं ऑनलाइन कहीं पे बेचूं, मुझे बिचौलिए की जरूरत ही नहीं है। So that farmers can earn actually more. So now the government is recommending if you want to become business class man, well go for कृषि, गौ माता की रक्षा करना, गौ माता की सेवा करना, और बाकी आप व्यापार वगैरह आप करते हो, that's fantastic. So that is the job of the Vaishya class. अपने अपने कर्म के गुणों का पालन करते हुए प्रत्येक व्यक्ति सिद्ध हो सकता है। अब तुम मुझसे सुनो कि ये किस प्रकार किया जा सकता है। सो बेसिकली अगर कोई व्यक्ति सोशल ऑर्डर को फॉलो करता है और स्पिरिचुअल ऑर्डर को भी फॉलो करता है, ठीक है, दोनों को साथ साथ फॉलो करता है, that person can become perfect doing those duties. So even a Brahmin, Kshatriya, Vaishya, Shudra जो है, basically when they engage in their respective duties, पर साथ साथ में उन ड्यूटीज में जब भगवान को लेकर के आ जाते हैं, and how do they become perfect, तो उसके बारे में अब भगवान हमें आगे बताएंगे।
जो सभी प्राणियों का उद्गम है भगवान और सर्वव्यापी है उनका परमात्मा स्वरूप, आ, उस भगवान की उपासना करके मनुष्य अपना कर्म करते हुए पूर्णता प्राप्त कर सकता है। यस, यानी कि ये ना पूर्णता इसमें नहीं है कि हाँ आप कौन से वर्ण से हैं, क्षत्रिय हैं, आप ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं या शूद्र हैं। So Brahmin can also teach about God, administrators can also protect the devotees. जो वैश्य हैं, जो बिजनेस क्लास पीपल हैं, they can also give donations to make temples. जो शूद्राज हैं, that means those who are service executors, they can do various services in the temple. Say for example, say making websites for the temple, making say, say for example some kind of ecosystem for the temple, they can do that. तो इसीलिए हर व्यक्ति अपने नियत जो कर्म है उनके ड्यूटीज को निभाते हुए भगवान को जब लेकर के आ जाए पिक्चर के अंदर, that makes life perfect. अपने वृत्ति परक कार्यों को करना, यानी कि आपका जैसा स्वभाव है उसके अनुसार कार्य करना, चाहे वे कितना ही त्रुटिपूर्ण ढंग से क्यों ना किया जाए, अन्य किसी के कार्यों को स्वीकार करने और अच्छी प्रकार से करने की अपेक्षा अधिक श्रेष्ठ है। अपने स्वभाव के अनुसार निर्दिष्ट कर्म कभी भी पाप से प्रभावित नहीं होते। तो बेसिकली हमें अपने कर्म के अनुसार कार्य करने चाहिए। हमने रामायण के अंदर एक कथा सुनी जिसमें कि शुंभक नाम का एक शूद्र है जो कि शास्त्र इत्यादि पढ़ रहा है, और एक ब्राह्मण आता है और आके राम जी से मिलता है। वो कहता है कि मेरे पुत्र का देहांत मेरे से पहले हो गया, यानी कि कुछ ऐसा हो रहा है आपके साम्राज्य के अंदर जो कि नहीं होना चाहिए। और फाइनली फिर श्री राम जो है ढूंढ के निकालते हैं कि there is person who is Shudra and that person is, उसका नाम है शुंभक। और फिर देखते हैं वो वेद शास्त्र पढ़ रहा है, and then he takes out his sword और उसको मार देते हैं। और फिर ये एग्जाम्पल ले करके ना जितने भी जो दोस्त हुआ एंटी सनातन धर्म वो उछल पड़ते हैं, ये देखो ये देखो, ये इनके भगवान करते हैं, भेदभाव करते हैं, ऊंची जाति वाले ने शिकायत की और नीची जाति वाले आ, का गला काट दिया। कहा सर और कुछ? बस हम गधों को इतना ही आता है और क्या। एक्चुअली अगर कोई डिटेल में जाए इस प्रसंग के अंदर हुआ क्या था बेसिकली, ये शुंभक नाम का व्यक्ति था, ओके, ही वाज, हालांकि वहां पर बताया गया that he was a Shudra, but actually this person was not really even a Shudra. This person was reading the scripture, शास्त्र पढ़ रहा था इसलिए ताकि इनको अपने मनमाने ढंग से बता करके आ, सम्मान प्राप्त कर सके। और ये इन्वेस्टिगेशन श्री राम जी ने कराई भी थी, and because he is परमात्मा, he knew the heart of the person and then he chopped off his head. अगर ऐसे लोग जो कि शास्त्र के बारे में नहीं जानते और शास्त्र पढ़ करके लोगों को एजुकेट करें so that they can get popularity and all that, तो गलत एजुकेशन देने की वजह से गलत एजुकेशन पीढ़ी दर पीढ़ी आगे जाती है, and then ignorance spreads from one generation to another to another. तो इसीलिए ये जो गलत ज्ञान का जहर आगे जनरेशंस में ना जाए, that's why Lord Ram killed him. Of course he is very fortunate जो भगवान के हाथों से मरे, ये तो बड़े सौभाग्य की बात है। पर शुंभक नाम का जो व्यक्ति था, who was considered to be Shudra, the low class person, no, no, even even a person who is from low class in, अगर मैं सामान्य भाषा बोलूं, even that person can study shastra. Example is शबरी, शबरी जो है मतंग ऋषि के आश्रम में रहा करती थी, तो वहां वो क्या करती थी, वो भी शास्त्र पढ़ती थी, ज्ञान उनको भी मिलता था। तो शबरी के तो भगवान उनसे तो अपने झूठे बेर खा लिए और शुंभक को मार दिया। तो मतलब क्या भगवान की आईक्यू का हिली हुई है कि भगवान ऐसे किसी को मार भी देंगे और किसी के झूठे बेर भी खा लेंगे? No. Well, Shabari was having such a good attitude कि ना गुरु ने जो उनको बोला है कि एक दिन राम आएंगे, और वो वहाँ आश्रम में रहा करती थी। सो, और वहाँ पर बड़े महकते हुए वहाँ पर वृक्ष भी थे। तो राम जी ने पूछा शबरी से कि ये इस आश्रम के अंदर बड़े ये बड़े महकते हुए ये ये पेड़ हैं, भला ये पेड़ कैसे हैं? तो उन्होंने बताया वास्तव में जो हम सब मेहनत करते हैं, क्या करते हैं, यानी कि मेरे गुरुदेव मतंग ऋषि के शिष्य हम लोग मेहनत करते थे, तो हमारे पसीना जहाँ गिरता था गुरु की सेवा में, तो वहाँ से जो पेड़ उगा करते थे ना, ये वो वाले पेड़ हैं जो महकते हुए पेड़ हैं। सो उन उस पसीने में शबरी मैया के भी उसमें पसीने से पेड़ उगे और बड़े खुशबूदार पेड़ हैं। तो भगवान उनका तो झूठा भी खा रहे हैं। तो वो बोले ऊंची जात नीची जात, एक्सक्यूज मी, यहाँ पर साफ साफ बताया जा रहा है कि वास्तव में हर व्यक्ति को अपना कार्य करना चाहिए, जो उसको करना चाहिए, जो वो नहीं जानता ना उसको नहीं करना चाहिए एक्चुअली, भले वो बड़ा एक्सपर्टली करता हुआ नजर आ रहा हूं। ऐसे कई लोग हैं जो कि शास्त्रों के, के ऊपर अपनी विवेचनाएं देते हैं and they claim to be mythologist. Well, I am a mythologist, this is my reality and that is your reality. Oh Murkhanand, excuse me, shastras cannot be relative reality, it is absolute reality. अगर कोई स्वीकार नहीं करता that person is ignorance actually, कि ठीक है अभी वो इस चीज के लिए रेडी नहीं है, maybe in future that person can be ready to accept that accept that aspect of reality. पर माइथोलॉजिस्ट बनना and to comment on shastras and presenting shastras in a very distorted way just because you don't deserve to understand shastras currently, well, तो इसीलिए ऐसे जो लोग होते हैं जो कि दिखेंगे कि they are doing other person duty very nicely, पर ना उनको नहीं करनी चाहिए because उसमें त्रुटि रहेगी ही रहेगी एक्चुअली। तो इसीलिए अपने स्वभाव के अनुसार ही कार्य करना चाहिए, ये करके अच्छा भी लगता है और समाज में हम पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट कर पाते हैं एक्चुअली। ओके, आगे बढ़ते हैं जी। अब प्रत्येक उद्योग प्रयास किसी ना किसी दोष से आवृत्त होता है, कुछ ना कुछ दोष रहेगा रहेगा, उसके लिए भगवान एनालॉजी दे रहे हैं। आ, जिस प्रकार अग्नि धुएं से आवृत रहती है, अतएव हे कुंती पुत्र, मनुष्य को चाहिए कि स्वभाव से उत्पन्न कर्म कर्म को भले ही वह दोषपूर्ण क्यों ना करे, कभी ना त्यागे। तो इसीलिए हमारे स्वभाव के अनुसार हमें कार्य करना चाहिए। बीइंग अ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, जो हमारा स्वभाव है, वी शुड डू दैट. भले उसमें थोड़ी त्रुटि होती है, दैट्स ओके. जैसे जब आग जलेगी थोड़ा धुआं होगा तो कार्य होगा, थोड़ा दोष होगा ही होगा, it's okay. So to err is human and to forgive is divine. जो आत्मसंयमी तथा अनासक्त है एवं जो समस्त भौतिक भोगों की परवाह नहीं करता, वह संन्यास के अभ्यास द्वारा कर्म फल की मुक्ति की सर्वोच्च सिद्धि आ, को अव, आ, सिद्ध अवस्था को प्राप्त कर लेता है। ओ, तो आत्मसंयमी होना बहुत जरूरी है। It all begins by self control.
तथा अनासक्त है, detached means no expectations from the world, और जो समस्त भौतिक भोगों की परवाह नहीं करता, बिकॉज ही अब वो भोग में नहीं है, वो तो योग में है वास्तव में। वह संन्यास के अभ्यास द्वारा कर्मफल की मुक्ति की सर्वोच्च सिद्धि अवस्था, सर्वोच्च सिद्ध अवस्था को प्राप्त कर लेता है या कर सकता है। हे कुंती पुत्र, जिस तरह इस सिद्धि को प्राप्त हुआ व्यक्ति परम सिद्धावस्था अर्थात ब्रह्म को, जो सर्वोच्च ज्ञान की अवस्था है, प्राप्त करता है, उसका मैं संक्षेप में तुम्हें वर्णन करूंगा, उसे तुम जानो। Okay, now what does that mean to become perfect? अब भगवान ये बताएंगे। अब यहां भगवान बताना शुरू कर रहे हैं, अपनी बुद्धि से शुद्ध होकर तथा धैर्यपूर्वक मन को वश में करते हुए, बुद्धि के द्वारा वास्तव में अपने मन को वश में करना है हमें, ठीक है जी। इंद्रिय तृप्ति के विषयों का त्याग करके, ओके, तो यहां भगवान ने इंद्रियों की बात भी कर ली, बुद्धि की बात भी कर ली। राग तथा द्वेष से मुक्त होकर के जो व्यक्ति एकांत स्थान में वास करता है, जो थोड़ा खाता है और जो अपने शरीर, मन तथा वाणी को, जिनसे वास्तव में तपस्या करनी चाहिए, शरीर, मन तथा वाणी को वश में रखता है, जो सदैव समाधि में रहता है और पूर्णतः विरक्त, मिथ्या अहंकार, मिथ्या शक्ति, मिथ्या गर्व, काम, क्रोध तथा भौतिक वस्तुओं के संग्रह से मुक्त है, जो मिथ्या स्वामित्व की भावना से रहित तथा शांत है, वह निश्चय ही आत्म साक्षात्कार के पथ को प्राप्त होता है। सो लिबरेटेड स्टेट एक्चुअली होती क्या है? ऐसा कोई बोलता है well I am also liberated sir, I am liberated. Sir liberated होने का मतलब जानते हैं आप? लिबरेटेड होने का मतलब है जो बुद्धि है शुद्ध हो चुकी है, so intelligence is also purified, mind जो है वो कंट्रोल में आ चुका है, जो इंद्रियां हैं वो भोगों से मुक्त हो चुकी हैं, ओके, और एकांत स्थान, अब एकांत जो स्थान है basically secluded place, so basically it should be a holy secluded place. So इसीलिए अगर योग करना होगा तो क्या करना पड़ेगा जी हमें? It should be holy secluded place. पर कलयुग के अंदर जो होली जगह होती है, पवित्र जगह होती है, सिक्लूडेड नहीं होती, बहुत भीड़ भड़का होता है वहां पर। और जो होली नहीं और जो सिक्लूडेड होती हैं, नहीं है, वो होली नहीं होती, वहां पर आपको लैला मजनू मिल जाएंगे, वहां पर तुम लोग भी यहाँ गार्डन में बैठे हो, अरे भाई। सो, इसीलिए होली सिक्लूडेड प्लेस तो कलयुग में नहीं मिल पाती है। So best is that we come to the temple, ठीक है जी। और टेम्पल में इन डिवोटीज एसोसिएशन, क्योंकि वहां मटेरियलिस्टिक एसोसिएशन नहीं है, तो इसलिए best is that temple. Okay, um, जो एकांत स्थान, एकांत स्थान का मतलब बेसिकली इट इज टेम्पल, यानी कि जहां मटेरियलिस्टिक एसोसिएशन नहीं है, एकांत स्थान का मतलब वो है। अगर एसोसिएशन ना हो भक्तों की, फिर आप ऑफकोर्स किसी एकांत स्थान में ढूंढने का प्रयास कर सकते हैं, that is that is good, but best is to have a place where there is devotees association. जैसे कई लोग वृंदावन वृंदावन जाया करते थे पहले, why to have devotees association. जो थोड़ा खाता है तो बेसिकली योगी को चाहिए थोड़ा कम खाए, या बहुत ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। ऑफकोर्स अगर कोई वाकई में दिव्य अवस्था में आ चुका है ना, उसको ज़बरदस्ती कम नहीं खाना होता।
जितनी भूख लगती है उतना ही खाना चाहिए, लेकिन अब भूख कम होती जाती है। रीजन बीइंग चेतना बॉडी से ऊपर उठती जा रही है तो भूख स्वाभाविक रूप से कम हो जाती है। जो अपने शरीर, मन तथा वाणी को वश में रखता है, ओके, शरीर से भी, मन से भी, वाणी से भी, यानी ना शरीर से किसी के प्रति कोई ऑफेंस करता है, ना मन में, ना वाणी से। जो सदैव समाधि में रहता है, that means he is in trance. अब ट्रांस का मतलब क्या है भाई? ट्रांस का मतलब that means he is absorbed in नाम रूप गुण लीला of Krishna. That is basically samadhi. Okay, so name, form, qualities and activities और डिवाइन पास टाइम्स। हम इस दुनिया में कर रहे हैं टाइम पास, लेकिन भगवान करते हैं pastime of Krishna, Lord Krishna to be specific. So so Lord Krishna के जो नाम रूप गुण लीला हमेशा समाधि न, मतलब ऐसा व्यक्ति हो सकता है ऐसे ना बैठा हो, even when he is walking and talking and all that, because he is always absorbed in Krishna. So this person can be in walking samadhi. Like Srila Prabhupada was always in samadhi. So he is in trance. ठीक है जी। और सदैव समाधि में रहता है, वह पूर्णतः विरक्त। अच्छा, विरक्त का मतलब वो मिथ्या अहंकार से, मिथ्या शक्ति, मिथ्या गर्व, काम क्रोध इत्यादि, इन सब के, इन सब इनसे मुक्त है वो। क्रोध, भौतिक वस्तुओं का संग्रह है, सो that मैं भविष्य अपना सिक्योर कर लूं, इन सब के परे है वो, is beyond all of this. Okay, तो इन सब के परे होता है। तो जो मिथ्या, जो मिथ्या स्वामित्व, पॉजेसिवनेस, सेंस ऑफ पॉजेसिवनेस, ये लोग मेरे हैं, ये चीजें मेरी हैं, उसके परे होता है। आ, शांत है। भुक्ति मुक्ति सिद्धि कामी सकली अशांत, कृष्ण भक्त निष्काम अतएव शांत। वो शांत है, वह निश्चय ही आत्म साक्षात्कार के पद को प्राप्त होता है। इस प्रकार जो दिव्य पद पर स्थित है वह तुरंत परब्रह्म कृष्णा, ठीक है जी, कृष्णा इज परब्रह्म, he is Parabrahma. We are known as Brahm, the soul. Aham Brahmasmi, but I am not aham Brahma, Parabrahmasmi. Krishna is Parabrahm. वह तुरंत परब्रह्म का अनुभव करता है और पूर्णतः प्रसन्न हो जाता है। हाँ, after knowing Krishna he becomes happy. वह न तो कभी शोक करता है और ना किसी वस्तु की कामना करता है। क्या क्या शोक करना जी? Parabrahm, the source of every everything is there in my heart, is with me, in his name, form, qualities, pastimes, leelas. Wow. Okay, वो पूर्णतः प्रसन्न हो जाता है। वह न तो कभी शोक करता है और ना किसी वस्तु की कामना करता है। कोई चाहिए आपको? नहीं, कुछ नहीं चाहिए जी, बस कृष्ण मिल गए, बस दैट्स इट. वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभा। यस, वह प्रत्येक जीव पर संभाव रखता है। या दिस जीवा also belongs to Krishna. जीवे रसरूप है कृष्णेर नित्य दास। This jiva, that jiva, this jiva, that jiva, everyone belongs to Krishna. Yes, तो इससे प्रत्येक जीव पर संभाव रहता है वो वह आ, उस अवस्था में वह मेरी शुद्ध भक्ति को प्राप्त करता है। सो दैट्स शुद्ध भक्ति ये है। In this state of consciousness is a transcendental state of consciousness. केवल भक्ति से मुझ भगवान को यथारूप में जाना जा सकता है। This is the verse. Yes. तो कोई व्यक्ति अगर कोई बोले भी जी आपने तो सब कुछ भक्ति भक्ति समझा दिया, आपने भक्ति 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 भक्ति, सर भगवान गीता में अंदर बता रहे हैं भक्त्या माम अभिजानाति, भक्ति से मुझे यथारूप में जाना जा सकता है। जो भगवान की भक्ति नहीं कर रहा वो यही बोलता रहेगा कि कृष्ण के अंदर से शिव बाबा बोल रहे हैं, ये कृष्ण के अंदर से वो काल शक्ति बोल रही है, कृष्ण के अंदर कोई निराकार बैठ के बोल रहा है। कहते क्यों भाई उनको कोई बाहर कोई बैठने की जगह नहीं मिली कि कृष्ण के अंदर जाके बैठ गए वो और वो उनके मुंह से बोल रहे हैं फिर वो। तो ये ऊटपटांग बातें लोग क्यों बोलते हैं? बिकॉज भक्ति नहीं करते ये। तो कृष्ण को साक्षात कौन जान सकता है? कृष्ण को साक्षात वही जान पाएगा जो उनकी भक्ति करेगा। बाबा भक्त्या माम अभिजानाति, अभिजानाति सिर्फ जानाति नहीं, completely one can know as it is, यथारूप जान सकता है वो भक्ति करके। जिससे हमारी ये जो हमने सारा गीता की सीरीज की, अगर किसी को बीच में शक भी हो कि सर आपने तो सब भक्ति टर्म में बता दिया, भक्ति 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 भक्ति, ट्रांस में मतलब name form qualities pastimes of Krishna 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 Krishna, sir क्या करें सर, ये भगवान की गीता बोल रहे हैं भक्त्या माम भी जाना थी, भक्ति किसी करनी चाहिए? भक्त्या माम, माम कृष्णा, माम है कौन इसमें? कृष्णा, सिंपल, राइट। तो इसीलिए हर चीज ऐसा नहीं कि हमने जबरदस्ती खींच खाच करके भक्ति के फ्लेवर में आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया, नहीं नहीं नहीं, एक्चुअली भक्ति ही सब कुछ है। और ये भगवान गीता में खुद बता रहे हैं। Here is chapter 18 verse number 55, भक्ति माम भी जाना थी। जब मनुष्य ऐसी भक्ति से मेरे पूर्ण भावनामृत में होता है तो वह वैकुंठ जगत में प्रवेश कर सकता है। यस, तो इसीलिए पूर्ण रूपेण से किसकी भावना में आना है? भगवान श्री कृष्ण की भावना में आना है। तो ऐसी भक्ति से पूर्ण भावनामृत में होकर के, अधूरा नहीं, पूर्ण भावनामृत में होकर के वह वैकुंठ जगत में प्रवेश कर सकता है। वैकुंठ का मतलब ये है वैकुंठा, without Kuntha, that's a pure place. तो वहां पर ऐसा व्यक्ति फिर प्रवेश कर पाता है। बाकी ध्यानी ज्ञानी सब यहीं पर रह जाते हैं। वैकुंठ में प्रवेश करना है तो वेल उसके लिए क्या करना पड़ेगा? भक्ति करनी पड़ेगी। और ये भगवान गीता में बता रहे हैं chapter 18 verse 55, please note down. मेरा शुद्ध भक्त मेरे संरक्षण में समस्त प्रकार के कार्यों में संलग्न रह करके भी मेरी कृपा से नित्य तथा अविनाशी धाम को प्राप्त होता है। तो भगवान का अगर कोई भक्त है तो भले वो अपनी एक्टिविटीज करता है, वो अपना घर भी चलाता है, he is doing all of this activities, he is doing his duties, लेकिन क्यों? क्योंकि वो मेरा शुद्ध भक्त है, he is a pure devotee of Krishna, so he would not be entangled. और भगवान उसको उसकी रक्षा भी करेंगे, जो उसके पास है उसकी रक्षा करेंगे, और जिसके पास नहीं है उसको देंगे भी भगवान। So that's the way Krishna deals with his devotees. क्योंकि भक्त के पास क्या होती है? मत प्रसाद। भगवान बता रहे हैं मेरी कृपा होती है उसके पास।
ओके, तो इसीलिए शाश्वतम पदम अव्ययम, तो एक ऐसे पद को प्राप्त करते हैं जो कि अव्ययम है। बेसिकली वो है क्या स्थान? भगवान का धाम है, अव्ययम। निराकार से भी लोगों को वापस आना पड़ता है, बिकॉज वहां कोई ठोर ठिकाना है नहीं, रस का आस्वादन है नहीं। बस निराकार में क्या सुख है, जहां जन्म मृत्यु जड़ा, जन्म मृत्यु बुढ़ापा बीमारी नहीं है, बस ये सुख मिल जाता है। पर लेकिन रस का आस्वादन करने के लिए तो धाम में जाना पड़ता है। तो इसलिए जो पदम, एक ऐसा जो सर्वश्रेष्ठ पद है, जो अव्ययम, जहां से कभी नहीं आना पड़ता, वो है भगवान का धाम। सारे कार्यों के लिए मुझ पर निर्भर रहो और मेरे संरक्षण में सदा कर्म करो। ऐसी भक्ति में मेरे प्रति पूर्णता सचेत रहो। Remain always conscious of me. भगवान श्री कृष्ण बता रहे हैं गीता के अंदर। तो ये नहीं बता रहे मेरे निराकार स्वरूप में मतलब निहित रहो, ना ना ना, ऐसा नहीं है। सारे कार्यों के लिए मुझ पर निर्भर रहो, मेरे निराकार स्वरूप पे नहीं, नॉट इवन ऑन परमात्मा, on me. Krishna Singh, Krishna you say depend on me, और मेरे संरक्षण में सदा कर्म करो, under Krishna protection, and then you will be delivered certainly. तो मेरे बारे में कॉन्शियस रहो, be conscious of Krishna, being Krishna conscious. यदि तुम मुझसे भावना भावित होगे तो मेरी कृपा से तुम बद्ध जीवन के सारे अवरोधों अवरोधों लांग जाओगे। वाह, तो भगवान ने बता रहे तुम्हें सफलता प्राप्त कैसे होगी। ओके, सो कृष्णा सेइंग अगर तुम मेरी भावना में भावित होकर के मेरी कृपा से तुम बद्ध जीवन के सारे अवरोधों को लांग जाओगे, you can cross over all the obstacles of conditional life. लेकिन यदि तुम मिथ्या अहंकार में, ऐसी चेतना में कर्म नहीं करोगे कि हम क्यों माने कृष्णा का कहना जी, नहीं तो हमारी कोई से नहीं है क्या, नहीं तो हमारी कोई इच्छा नहीं है क्या है, अगर मिथ्या भावना में रह करके अगर कार्य करोगे और मेरी बात नहीं सुनोगे तो तुम विनष्ट हो जाओगे, you will be completely lost. तो बेसिकली यहां पर भगवान सक्सेस और फेलियर का जो जो main criteria, the X factor is there, जो यहां बता रहे हैं वो है क्या बेसिकली, <clears throat> वो है मत प्रसादा तरिष्यसि, यस, मत चित्ता सर्वदुर्गाणि। तो बेसिकली सारे कार्यों में क्या करना है मुझे, I should be conscious of Krishna, मेरे चित्त को, मत चित्त, so you have to give your consciousness to Krishna. So by मत प्रसादा तरिष्यसि you will be successful by my mercy. लेकिन अगर तुम ऐसा नहीं करते और अहंकारान श्रोष्यसि विनंक्ष्यसि, you will be destroyed, you will be lost. ये हमारे लिए वास्तव में, and we we are not conscious of Krishna, you will be lost. We are to listen to him. If we listen to him, being conscious of him, success. And we do not listen to him, we listen to whom? Our ahankar, failure. You will be lost. भगवान श्री कृष्ण बता रहे हैं गीता के अंदर, chapter 18 verse number 58, very important verse actually.
यदि तुम मेरे निर्देशानुसार कर्म नहीं करते और युद्ध में प्रवृत्त नहीं होते हो तो तुम कुमार्ग पर जाओगे। तुम्हें अपने स्वभाव वश युद्ध में लगना पड़ेगा। तुम्हें युद्ध करना चाहिए। ओके, अब यहां जो भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं अर्जुन को कि तुम्हें युद्ध करना चाहिए, बेसिकली भगवान हमें बता रहे हैं कि हमें भी जो युद्ध लड़ना है अपनी बुराइयों के साथ, ये लड़ना है। अगर हम अपनी बुराइयों से युद्ध नहीं लड़ेंगे तो हम कुमार्ग पर चले जाएंगे। मैं अपनी काम वासनाओं से अगर नहीं लड़ूंगा तो मैं कुमार्ग पर निकल जाऊंगा। अगर मैं अपने क्रोध से नहीं लड़ूंगा, मैं गलत कार्य कर बैठूंगा, चीख चिल्ला बैठूंगा, कुछ ना कुछ गलत कर बैठूंगा, कुमार्ग पर निकल जाऊंगा। अपने लोभ से नहीं लड़ूंगा, मैं कुमार्ग पर निकल जाऊंगा, क्योंकि मुझे अपने लोभ को सेटिस्फाई करना है, यहां भटकूंगा, वहां भटकूंगा, क्या क्या करूंगा, पिटूंगा अल्टीमेटली। यस, अगर मैं ईर्ष्या से नहीं लड़ूंगा तो ईर्ष्या में आकर ये गलत काम करूंगा, नरक की ओर जाऊंगा, कुमार की ओर जाऊंगा। तो बेसिकली काम, क्रोध, लोभ, मोह, मोह हो या फिर मात्सर्य हो, so lust, anger, greed, pride, envy, illusion, ये सारे के सारे अगर हम इनसे नहीं लड़ेंगे, अपने मिथ्या अहंकार से नहीं लड़ेंगे, you would be lost, we would be going on कुमार्ग। तो इसीलिए हमें इनसे लड़ना चाहिए, युद्ध करना चाहिए। भगवान कह रहे हैं तो युद्ध करो। ओके, नाउ नेक्स्ट वर्स। इस समय तुम मोहवश मेरे निर्देशानुसार कर्म करने में करने से मना कर रहे हो, लेकिन हे कुंती पुत्र, तुम अपने ही स्वभाव से उत्पन्न कर्म द्वारा बाध्य होकर वही सब करोगे। सो, इस दुनिया के अंदर वैसे लोग वही करते हैं जो उनका स्वभाव होता है ना, अल्टीमेटली ये वही कर्म करते हैं, बिकॉज मेरा स्वभाव हो, और लोग अपने स्वभाव वाला कार्य छोड़ नहीं पाते। जैसे प्याज होता है ना, प्याज को भले ही चंदन में भिगो दिया जाए और गंगा जल से सींचा जाए, लेकिन ऐसा नहीं जब अब उसका पौधा निकलेगा, उसमें प्याज निकलेगा तो बड़ा खुशबूदार होगा। नहीं, प्याज जो है उसका स्वभाव है बदबूदार होना, that's the way it is. तो इसीलिए व्यक्ति अपने स्वभाव के अनुसार ही कार्य करता है, लेकिन हाँ, इस स्वभाव के परे जाना होता है हमें भक्ति करके। सो भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि okay, you do your duty as per your psychophysical nature, लेकिन साइकोफिजिकल नेचर के परे भी जाना है, क्योंकि बेसिकली हमारा जो साइकोफिजिकल नेचर होता है, साइको और है फिजिकल, ये नेचर जो होता है हमारा, this is basically material nature, ठीक है जी। तो हम लोग क्या करते हैं, हम सेवा करते हैं। तो हम सेवा अगर करें भगवान की तो अपने साइकोफिजिकल नेचर के अनुसार करेंगे, as per my psycho physical nature. लेकिन साथ ही हर एक भक्त को एक ऐसी सेवा भी करनी होती है जो कि साइकोफिजिकल नेचर के परे होती है, which is irrespective of the psychophysical nature, and that is chanting Hare Krishna. अब चैंटिंग हरे कृष्णा अगर वो कर रहा होता है, ठीक है, उसमें ये सबके लिए सेम है। जैसे फॉर एग्जांपल से अगर कोई somebody becomes a very sincere practitioner of bhakti, so chanting 16 rounds of Hare Krishna Mahamantra, following four regular principles, it's common to everyone. So irrespective of the psychophysical nature, it is, this is beyond, this is given to everyone.
तो होगा क्या, ऐसी चैंटिंग यानी कि बेसिकली भगवान में अपना मन लगाते लगाते I will transcend my psychophysical nature. पर हाँ, शुरू शुरू में हम सेवा करते हैं एज पर साइकोफिजिकल नेचर, पर साइकोफिजिकल नेचर के परे जाना पड़ेगा। रीजन बीइंग ये है तो भाई मटीरियल नेचर, तो मुझको जाना है स्पिरिचुअल नेचर में। तो स्पिरिचुअल नेचर में जाने के लिए है chanting which will transcend me from material nature to spiritual nature. Alright, आगे बढ़ते हैं जी। हे अर्जुन, परमेश्वर प्रत्येक जीव के हृदय में स्थित है और भौतिक शक्ति से निर्मित यंत्र में सवार की भांति सवार की भांति बैठे समस्त जीवों को अपने माया से घुमा या भरमा रहे हैं। तो बेसिकली हमारे हार्ट के अंदर दो हैं, एक तो है सोल और एक है सुपर सोल। तो यह है परमात्मा बेसिकली। तो ये कर्म फलों के परे हैं, इज़ द सुप्रीम कंट्रोलर। और माया शक्ति है किसकी? ये इन्हीं की ही सेविका है माया शक्ति। सो माया शक्ति works under super soul. So जब सोल सांसारिक फलों को खाने में, यानी भगवान से अलग होकर के कभी खुशी कभी गम तरह रम पम पम में जब लगी होती है, एट that time माया शक्ति is covering the soul. But या super can super soul can also release him. How? By engaging in bhakti. Basically ये करके one can transcend the psychophysical nature. Okay, यंत्र रूढ़ानी माया, या तो बेसिकली इस ये जो शरीर है जो कि माया का दिया हुआ है, माया को बेसिकली भगवान की सेवा में लगाना है। हमारा साइकोफिजिकल नेचर बेसिकली है क्या? बेसिकली ये माया का ही दिया हुआ एक गिफ्ट है हमको। तो इसे अपने साइकोफिजिकल नेचर को भगवान की सेवा में लगा करके और नाम ले करके, which is beyond psychophysical nature, I can come to spiritual nature. तो स्पिरिचुअल नेचर अवॉर्ड करेगा हमें चैंटिंग। इस प्रकार मैंने तुम्हें गुह्यतर ज्ञान बतला दिया, इस पर पूरी तरह से मनन करो और तब जो चाहे सो करो। अब देखिए भगवान श्री कृष्ण की महानता देखिए, अब पूरी भगवद गीता कंप्लीट होने को है। Now these are the last few verses now. लेकिन सारी भगवद गीता सुनाने के बाद भी अब क्या बोल रहे हैं भगवान, यथेच्छसि तथा करो। अब इसके बाद जब तुम्हें अब करना करो। अब ये नहीं बोल रहा मैं तुमको सारी गीता सुनाई है, अब तुमको वो करना पड़ेगा जो मैं जो मैं इतना जो तो जो, जो, जो समझाया तुमको मैंने। तो अब ये, ये मत बोलना कि अब मैं तो वही करूंगा जो मैं वो करना है। ये, ये कोई बात होती है बताओ? इतना टाइम लगाया तूने मेरा, इतना टाइम मैंने खर्च किया तुमको भगवद गीता समझाने में, फिर भी तुम वही करोगे जो तुम्हारी जो तुम्हारी इच्छा है। ये कोई बात होती है? नो, ये कृष्ण की महानता है। Actually Krishna is training the soul, is training the soul, is inspiring the soul, but not forcing the soul. तो इसलिए फोर्स के द्वारा कार्य एक्चुअली रियली होते नहीं है, बट तो इसलिए force should not be there. तो भगवान बोल रहे हैं यथेच्छसि तथा करो। That means there is free will, there is free will with us. So Krishna is not imposing himself, he is inspiring, he is educating, he is supporting. अब भगवान ये सब करने के बावजूद Krishna is now giving us free will, but he is not using force. भगवान चाहे तो फोर्स इस्तेमाल कर सकते हैं, why not, he can say, but यथेच्छसि तथा कुरु। अब इसका रिस्पॉन्ड आगे अर्जुन देंगे। अर्जुन क्या जवाब देते हैं इसका? चूंकि तुम मेरे अत्यंत प्रिय मित्र हो, अतएव मैं तुम्हें अपना परम आदेश जो सर्वाधिक गुह्य ज्ञान है बता रहा हूं, इसे अपने हित के लिए सुनो। तो भगवान ये बता रहे हैं, okay I can educate you, इससे तुम्हारा बहुत भला होगा, no it will be very beneficial for you. ये कर रहे हैं भगवान, लेकिन यथेच्छसि तथा कुरु कर रहे हैं। Okay, as you desire you may do. सदैव मेरा चिंतन करो, मेरे भक्त बनो और मेरी पूजा करो और मुझे नमस्कार करो। इस प्रकार तुम निश्चित रूप से मेरे पास आओगे। मैं तुम्हें वचन देता हूं क्योंकि तुम मेरे परम प्रिय मित्र हो। तो क्योंकि अर्जुन यहाँ भगवान श्री कृष्ण को अपना मित्र मानते हैं, अपना टॉप मोस्ट वेल विशर मानते हैं, तो इसीलिए भगवान ये बता रहे हैं। ओके, अभी देखिए ये जो श्लोक है ना, ये नाइन्थ चैप्टर में भी आया था, फोर्टीन्थ वर्स, मन मना भव मद्भक्तो मद्या जीवन नमस्कुरु, ये सेम लाइन वहां पर भी आई हुई है। और वहां तो हमने आपको बताया था किस प्रकार से कि भगवान बता रहे हैं वहां पर कि ओके अपने माइंड को मेरे में लगाओ, ठीक है जी। अच्छा मैं कह सकता हूँ ये मैं जी मैं कहाँ, हमारा मन तो कहाँ कहाँ लगा हुआ है, मन तो आप में नहीं लग रहा जी। कहते अच्छा चल ऐसा करना मेरा डिवोटी बन जा, चल अभी एक दिन मन भी लगा लियो अपना। कहते हैं मैं आपका डिवोटी नहीं हूँ, आपका भक्त नहीं हूँ, मैं तो किसी और का भक्त हूँ। हाँ ठीक है, कभी कभी मेरी वर्शिप कर लिया कर फिर ऐसा। या नहीं जी मैं पूजा, मेरी पूजा कोई और है, मैं तो उसकी पूजा करता हूँ। अच्छा ठीक है भाई, नमस्कार, at least you can offer me pranams, ये कर लिया कर। हाँ ये कर लेंगे जी। तो जो व्यक्ति प्रणाम करेगा एक दिन वो भगवान की पूजा भी करेगा, और जो पूजा करेगा एक दिन वो भगवान का भक्त बन जाएगा, और एक दिन उसका मन भी भगवान में लग जाएगा। So it's this is a divine conspiracy of God कि भाई कुछ तो कर लो, मन मना भव मद्भक्तो मद्या जीमा नमस्कुरु, राइट। तो ये करेंगे, ultimately this person would be benefited because Krishna inspires, okay easy and then more deep, more deep, and then ultimately हमारा मन लग जाए भगवान में। मन भगवान के अलावा सब जगह लग जाता है जी। तो इसीलिए अल्टीमेटली भगवान भगवान ने सारी स्ट्रैटेजी बनाई है हमारे मन को आ, भगवान में आसक्त करने के लिए। तो that's that's really wonderful. Okay, तो बढ़ते हैं हम अगले श्लोक की ओर। Now this is actually the verse. इतना कुछ भगवान ने बताया, लेकिन अब जो श्लोक है वो है 18.66। This is the ultimate श्लोका। ठीक है, अभी अल्टीमेट श्लोक भला क्या बता रहा है? सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। बहुत ही इंपॉर्टेंट श्लोक है। समस्त प्रकार के धर्मों का परित्याग करो और मेरी शरण में आओ, मैं तुम्हें समस्त पापों से तुम्हारा उद्धार कर दूंगा। रियली डरो मत। तो ये है भगवान की इंश्योरेंस पॉलिसी कि भाई मैंने तुमको बताया कर्मयोग, सकाम कर्मयोग, निष्काम कर्मयोग, ज्ञान योग, अष्टांग योग, ये योग, वो योग। हाँ, एक सिंपल तरीका बताऊं, सिंपल तरीका बता रहा हूं, मेरी शरण में आ जा, बाकी सब धर्मों को त्याग दे, मेरे पास आ, I take care of you. Yes, and that is Krishna's the supreme lord. भगवान बता रहे बेसिकली मैं तुम्हें समस्त प्रकार के पापों से तुम्हारा उद्धार कर दूंगा। बेसिकली भगवान ये बता रहे हैं I can change your astrology. इस दुनिया के अंदर लोग एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, एस्ट्रोलॉजर मेरी मेरी किस्मत बदल देगा। जो खुद अपने कर्मों में बंधा हुआ है वो हमारे कर्म के बंधन से कैसे खोल देगा हमें? Krishna can do that, God can do that actually. तो भगवान ने बता रहे समस्त प्रकार के पापों से मैं तुम्हारा उद्धार कर दूंगा, डरो मत। जैसे साउथ इंडिया में ना there is Varadaraj, Lord Varadaraj, बड़ी सी मुस्कान है वरदराज जी के ऊपर, वर देने में जो राजा है उनके यहाँ पर तमिल में लिखा हुआ है मा शुचा, डरो मत। अरे जब हम हैं तो भाई क्या गम है, then when there is Lord Hari then why worry. तो सब प्रकार के धर्मों का परित्याग करो और मेरी शरण में आ जाओ। अब ये मेरी शरण में आ जाओ, माम एकम मतलब और कोई नहीं है, इकलौती मेरी शरण में, मेरी और किसी अवतार की शरण में जाने की आवश्यकता नहीं है। Just come to me straight away. Of course मेरे अवतार की शरण में जाओगे that is also okay, understood, but अगर कोई मेरे पास आता है, मेरे पास आता है, that means Krishna, Krishna form, that is the best. माम एकम शरणम व्रज, व्रज का मतलब चलना, व्रज का मतलब ये भी है व्रज धाम, वृंदावन धाम। आप आप कहाँ से आ रहे हैं? हम तो ब्रज, व्रज मंडल परिक्रमा करके आ रहे हैं। So basically we are to surrender to Krishna in Vrindavan, that is the more hidden message. तो इसलिए शरणम व्रज, ये शरण में जाना भला क्या होता है, ठीक है। तो इसका इसके लिए बेसिकली शरणागति बात हो रही है। सो हमारे आचार्य बता रहे हैं शरण का मतलब होता है अनुकूलस्य संकल्प। So first is accepting that which is favourable, अनुकूलस्य संकल्प, एक्सेप्टिंग फेवरेबल, जो भक्ति के लिए अनुकूल हो, ठीक है जी, भले ही वो मुझे पसंद ना हो लेकिन भक्ति के लिए अनुकूल है। जैसे फॉर एग्जाम्पल सुबह उठना फेवरेबल है, हाँ, पसंद है नहीं, हम तो लेट उठना पसंद करते हैं जी, पर ना भक्ति के लिए अनुकूल है ये, ठीक है, फिर करेंगे, इसको स्वीकार करेंगे जी, all right. So accepting the favourable for bhakti, जो भक्ति के लिए अनुकूल है उसको स्वीकार करना। प्रतिकूल से वर्जनम, जो भक्ति के लिए जो प्रतिकूल है उसको रिजेक्ट करना। सो रिजेक्टिंग the unfavourable, जो भक्ति के लिए प्रतिकूल है, भले मुझे बहुत पसंद हो। For example late night movies देखना पसंद है मुझे, बहुत अच्छा लगता है यार। मैं रात को नेटफ्लिक्स पे, अमेजॉन प्राइम वीडियोस में मैं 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 मूवी देखता हूँ बारह बारह एक एक बजे, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। हैविंग अ गर्लफ्रेंड मुझे बहुत अच्छा लगता है। हम्म, मुझे प्याज लहसुन की ना भल्ले पापड़ी खाना, मुझे उसके उसके भेलपूरी खाना मुझे बहुत अच्छा लगता है। कहना पर ये ना भक्ति के लिए प्रतिकूल है, ओह उसको रिजेक्ट कर देना। So accepting that which is favourable for bhakti, भले वो मुझे बिल्कुल पसंद ना हो, and rejecting that which is unfavourable, भले मुझे बहुत अच्छा लगता हो वो, नहीं छोड़ देना, ओके ठीक है, ऑल राइट। फिर अगला सिम्टम क्या है, which is, ये तो हो गए। इसके बाद है रक्षिष्यति विश्वास हो, having full faith that Krishna will protect me. ये विश्वास होना that Krishna is my protector. रक्षिष्यति विश्वास हो, भगवान हर परिस्थिति में मेरी रक्षा करेंगे, ऐसा गहरा विश्वास होना। भगवान है ना रक्षा करने के लिए। आपको इसका मतलब ये नहीं हम ट्रक के खड़े हो जाएं, देखते हैं भगवान रक्षा करते कि नहीं करते, नहीं नहीं, ये हम भगवान की परीक्षा थोड़ी लेंगे इसमें। But in case something happens, say for example somebody has lost somebody's job, or say ये मेरे पे या some precarious situation has come upon me, so I depend on Krishna. Krishna मेरी रक्षा करेंगे। Yes, that's the third symptom of शरणागति। ठीक है जी। अब अगला आता है गोप्तृत्व वर्णनम, that means Krishna is my maintainer. ठीक है, जैसे कि एक बछड़ा होता है ना, ही नोज कि ना मेरी माँ है ना, बस that's it, I rely on my mother. So Krishna is also my maintainer. भगवान मेरे को पालने वाले हैं भाई। हो सकता कोविड की वजह से मेरी जॉब चली गई, अच्छा कौन पालेगा? कहते पहले भी भगवान पाल रहे थे, अभी भी भगवान ही पालेंगे। That's it. So having this faith that Krishna is going to protect me. भगवान है ना मुझे पालने वाले, पूरी दुनिया के अंदर सबको पाल रहे हैं। हाथी को मन भर देता है, चींटी को कण भर देता है, वो दयानिधि सबकी सुधि लेता है, तो मेरी सुधि क्यों नहीं लेगा भाई? मैं तो उनका भक्त हूँ। जो नास्तिक हैं उनको कौन पाल रहे हैं? भगवान पाल रहे हैं। भले वो नास्तिक बोले well there is no God, I am a self made man, भले वो अहंकारवश ये बात बोले, लेकिन एक्चुअली उनको ही पालने वाला कौन है? भगवान। उनका डाइजेस्टिव सिस्टम कौन चला रहा है? भगवान। ये जमीन से अन्न कौन उगा रहा है? भगवान। सो ये सारी प्रकृति किसके अनुगत चल रही है? मया अध्यक्षेण प्रकृति सूयते चराचरम, अंडर कृष्णा। तो जब नास्तिक को भी जब भगवान पाल सकते हैं, मुझे क्यों नहीं पालेंगे भला? तो इसीलिए ये विश्वास होना that Krishna is my maintainer as well. ठीक है जी। उसके बाद फिर नेक्स्ट आता है आत्मनिवेदनम, दैट मीन्स खुद को पूरी रूपेण भगवान को शरणागत देना, that means having complete surrender कि वास्तव मेरा सब कुछ है, चाहे मेरी वाणी हो, चाहे मेरा शरीर हो, मेरी बुद्धि हो, मेरा मन, मेरे विचार, everything belongs to him. So that means completely surrendering oneself. And the last one, sixth, is कार्पण्य, that means humility. Humility, विनम्र भाव रखना, विनम्रता यानी कि झुकना सीखना भगवान के आगे, सीखने की इच्छा रखना भगवान के आगे, गुरु के आगे, वैष्णव के आगे ये मानना हम तो मूर्ख हैं, हम तो सीखने के लिए आए हैं जी। ये दीनहीन भावना रखना, झुकना सीखना। जैसे कि जो आपने देखा जब बहुत तूफान आते हैं ना, तूफान जब आते हैं तो ना घास के तिनके झुक जाते हैं और तूफान चला जाता है फिर से खड़े हो जाते हैं। दिस इज तृणादपि सुनीचना। विनम्रता सीखना है तो हमें घास के तिनके सीखनी चाहिए। जब क्राइसिस आए तो ह्यूमिलिटी भी काम आती है हमारे। दीवारें खड़ी रहती हैं, तूफान आते हैं दीवारें गिरा देते हैं, लेकिन घास के तिनके झुक जाते हैं, तूफान चला जाता है खड़े हो जाते हैं। So humility, humility does not mean कि अपने बारे में सोचते रहना मैं तो बहुत निकृष्ट हूँ, मैं तो बहुत गिरा हुआ हूँ, मैं तो ये हूँ, मैं वो हूँ। एक, एक, एक मिनट यार, you are thinking just too much about yourself. Think of Krishna. So humility की क्वालिटी क्या है? एक डेफिनेशन है ह्यूमिलिटी की, बिकमिंग एग्रेसिव फॉर कृष्णा। अपने बारे में जो है ना ना ना, मैं तो बहुत दीन हूँ, हीन हूँ, मैं तो बड़ा पतित हूँ, मैं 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 लेकिन मैं मैं इतना ज़्यादा, एक, एक minute sir, think less about yourself. Humility does not does not mean you think low of yourself. अपने बारे में लो सोचना, मैं तो बहुत बहुत गंदा हूँ, मैं तो that is known as inferiority complex. So there is difference between inferiority complex and and humility. Humility means that actually my Lord is there and I am a small servant of my Krishna. My Lord is so great and that that ways मेरे में तो कोई हालांकि योग्यता नहीं है, पर मेरे प्रभु की कृपा से मेरा सब कुछ चल रहा है। So I depend on him, he is my everything, I am his a small servant. मैं कृष्ण का छोटा सा एक निकृष्ट दास हूँ और ये मेरी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है। Wow, I am so fortunate. Oh Krishna, thank you, thank you. So that is humility. So basically ये है षड्विधा शरणागति। तो जो ये सिक्स को प्रैक्टिस करेगा उसको हम बोलेंगे हाँ ये व्यक्ति है वाकई में भगवान की शरण में। अदरवाइज कोई बोल सकता है हम भी भगवान की शरण में है जी, ऐसा कुछ नहीं है जी, हाँ थोड़े होता है आप लोग की शरण में, हम भी शरण में। एक minute sir, there are six filters: accepting the favorable for bhakti, rejecting the unfavorable for bhakti, seeing Krishna as the ultimate protector, rakshishiti vishwaso, and Krishna being my maintainer, okay, goptatva varnam, complete surrender, and then humility, कार्पण्य। तो इस प्रकार से these are the six qualities of surrender. Alright, आगे बढ़ते हैं जी।
ये गुह्य ज्ञान उनको कभी भी ना बताएं, बताया जाए जो ना तो संयमी है, ना एकनिष्ठ है, ना भक्ति में रत है, ना ही उसे जो मुझसे द्वेष करता है। होता क्या है, जब ऐसे द्वेषी व्यक्ति को जब इसको बताया, बताएंगे ना, अगर कहते हैं हाँ ये क्या बात है जी, हाँ ये ये थोड़ी ना कुछ होता है, तो बस कृष्णा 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 ही हो रहा है, भक्ति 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 हो रही है बस, और क्या। द्वेषी व्यक्ति जो है इस ज्ञान को स्वीकार नहीं कर पाता। इसीलिए जो है भगवान कह रहे हैं ऐसे लोगों को मत दो। पर हम अक्सर देते भी हैं लेकिन ऐसे लोगों को। When we are doing book distribution, हम जब गीता बांटते हैं तो हमें कई ऐसे लोग मिलते हैं जो कि आत्मसंयमी नहीं है, जो कि एकनिष्ठ नहीं है। Because devotees they are the carriers of mercy of Krishna. Krishna की कृपा को बांटने वाले हैं ये। सो इसीलिए इनका बहुत ही श्रेष्ठ स्थान है। They are even more merciful than Krishna by by the will of Krishna. So devotees of Krishna are more merciful than Krishna by the will of Lord Shri Krishna. That okay you distribute. हालांकि भाई आत्मा संयम में जो नहीं है उसको मत देना, जो एकनिष्ठ नहीं है उसको मत देना, जो भक्ति में रत नहीं है उसको मत देना। ऑलराइट, ठीक है जी। भक्त नहीं हम औरों को देंगे, जो जिनमें क्वालिटीज़ मतलब नेगेटिव क्वालिटीज़ अगर है भी तो भी दे देंगे उनको। अरे ठीक है भाई तुम्हारे ऊपर है भाई, because devotees are the marketing managers of the of the Lord. Okay, जो व्यक्ति भक्तों को यह परम रहस्य बताता है वह शुद्ध भक्ति को प्राप्त करेगा और अंत में वह मेरे पास आएगा। तो बेसिकली इस रहस्य को हमें समझाना चाहिए, विशेष रूप से भक्तों को ये बात समझानी। जैसे आप सभी भक्त हैं तो बेसिकली हमारी सेवा है कि आप सबको ये समझाना, और जो मान लो भक्त नहीं भी आए फिर वो भक्त बन जाएगा। That's wonderful, that's really great. अच्छा, अगर ऐसा व्यक्ति जो कि भगवान की भक्ति का प्रचार प्रसार करता है, जो कि भगवान के विज्ञान को आम जनता तक लेकर के आ रहा है या भक्तों में इसको बांट रहा है, ऐसे व्यक्ति का भला होता क्या है? इस संसार में उसकी अपेक्षा कोई अन्य सेवक ना तो मुझे अधिक प्रिय है और ना कभी होगा। So preacher is the dearest of all the devotees. So we should all try to become preachers. Preacher, preacher क्या करता है? प्रचार करता है, ठीक है जी। और जो प्रीचर होता है, he also preaches by his own behaviour, he also preaches by words. दोनों तरह से प्रीचिंग होती है। सो दोनों तरह से हमें प्रचार करने का प्रयास करना चाहिए। Of course we may impress people with our with our words, but we retain people by our own behaviour. तो ज़्यादातर संत महात्मा लोग, कई लोग बड़े अच्छी अच्छी बातें बोल रहे होते हैं, लेकिन अक्सर लोगों को रिटेन नहीं कर पाते बिकॉज उनका बिहेवियर प्रॉपर नहीं होता। ऐशो आराम की ज़िंदगी, they are so much absorbed in themselves in sense gratification, कोई साधना वाधना है नहीं, सुबह उठते हैं नहीं। हाँ, तो लोग शुरू शुरू बड़े इंप्रेस होते हैं, बाबा जी बाबा जी बाबा जी, बाद में कहते हैं अरे बाबा जी में कोई दम नहीं है, बाबा जी सुबह उठते ही नहीं है, कुछ भी खा लेते हैं। अरे सो बिहेवियर से भी हम प्रीचिंग करते हैं। Preaching is so very important. Actually सनातन धर्म में हम देखते हैं कि लोगों ने आकर के इंडिया में इतना कन्वर्जन्स भी किए और इतना सनातन धर्म की हानि हुई है। द कारण उसका, इसका जो, जो उसको, जो उसका रूट कारण है, जो उसका रूट कॉज है, इसका जो रीजन है, that is lack of preaching. प्रचार नहीं किया। एक्चुअली iskcon संस्था को इसलिए ये श्रेय जाता है क्योंकि सनातन धर्म का प्रचार प्रसार करना सबसे दक्ष तरीके से एक्चुअली iskcon ने किया। इसके अलावा जो और संस्थाएं हैं वो ये तो कह रहे हैं कि फला फला का यहाँ पर आक्रमण हो गया, उसने हमारी संस्कृति नष्ट कर दी, उनको यहाँ से भगाना है, ये करना है, वो करना है, दैट्स आल्सो गुड। लेकिन एक्चुअली हमारी संस्कृति है कि ये बताना भी तो बहुत जरूरी है। तो इसलिए systematically ISKCON is the society, is an organisation जो कि बहुत ही सिस्टमैटिकली सामान्य जनता तक ये संदेश को लेकर के जा रही है। प्रीचिंग करना, प्रचार करना ये बहुत अधिक आवश्यक है, because one of the way for preservation is by propagation. So preaching basically है क्या? It is a way of preservation. We preserve our culture. So preservation कैसे होती है? By propagation. तो इसीलिए प्रोपगेट हमें करना चाहिए। We should spread the good news. Bad news समाज के अंदर इतनी फैली हुई है, ओहो। So that ways we should do propagation as well, preaching करना, प्रचार प्रसार करना। So by words as well as with our behaviour. Preaching of course इसके, uh, इसके दो और कैटेगरीज भी हैं। One is known as classroom coaching, classroom coaching, दूसरा होता है ट्यूशंस। क्या ज्यादा इफेक्टिव होती हैं? Well, tuitions are more effective. अब जैसे मैं जो कर रहा हूँ, actually it is more of a classroom coaching, ठीक है जी। लेकिन आप सब क्या कर सकते हैं? वेल, आप सब कर सकते हैं ट्यूशंस। दैट मीन्स आप वन टू वन लोगों से मिलिए और भगवद गीता के बारे में बताइए। You can even have a small group, या ट्यूशन के अंदर होता है स्मॉल ग्रुप होता है, सो दैट मीन्स वहाँ जो नॉलेज के को एब्जॉर्ब करना है वो ज़्यादा अच्छा हो पाता है। सो ट्यूशंस करने के लिए आपको जगह नहीं देखनी, कहीं पर भी आप किसी से मिल सकते हैं, then you can educate the person about Krishna consciousness, about bhakti. Classroom coaching के लिए of course we need a setup and all that, जैसे अभी हमने सेटअप ये क्रिएट किया है आप लोगों के लिए। सो हो सकता है क्लासरूम कोचिंग करने वाले कुछ कम हो, लेकिन ट्यूशन तो हर व्यक्ति कर सकता है, and this is more effective. तो अपनी सोसाइटी में किससे मिलिए, अपने कॉलेज में किससे मिलिए, अपने आपके बिजनेस सर्कल में किससे मिलिए, क्या करिए, tuitions one to one, yes. तो इसीलिए प्रीचिंग करना, प्रचार करना बहुत अधिक आवश्यक है। भगवान कह रहे हैं कि इससे अधिक ना तो मुझे कभी को प्रिय है ना कभी प्रिय होगा। Means preacher is most loved devotee. भगवान सबसे अधिक प्रेम करते हैं प्रीचर से। तो इसीलिए हम सबको क्रीचर नहीं रहना, we are to become preacher. जैसे कैथलिक्स में बोलते हैं, if you are not preaching you are not Catholic. So this is what we should bring in Sanatan Dharma as well. If we are not preaching the message of the Gita, well, I am not a Sanatani, I am not a Sanatani person. Yes, I am not a bhakta, I am not a devotee if I am not preaching. We are to create the good news, we are to become the postman. Preacher basically है क्या? He is a postman of God. So people want to become super, Superman, Spider-Man, this man, that man. Well, sir, we should try to become postman. Postman of God's message. भगवान श्री कृष्ण जो गीता के अंदर समझा रहे हैं वो हमें लोगों तक लेके जाना है। That is most important. So we should try to become postman, and that is actually speaking we become Superman by becoming postman of Krishna. भगवान के मैसेज को आगे लेकर के जाने वाले। So that person is dearest, भगवान को सबसे अधिक प्रिय ऐसा व्यक्ति। और मैं घोषित करता हूं कि जो हमारे इस पवित्र संवाद का अध्ययन करता है वह अपनी बुद्धि से मेरी पूजा करता है। तो जो भगवद गीता को अच्छे समझ लेगा ना, कहता है ओके यार शरणागति के लक्षण ये ये हैं, करना है यार मेरे को, ठीक है प्रीचर बनना है यार, भगवान को बड़ी खुशी मिलती है ना प्रीचिंग करने से, करूंगा यार मैं, यस। तो इसीलिए वो इसको भी स्वीकार करेगा, अपनी पर्सनल प्रैक्टिसेस में लेकर के आएगा और साथ ही प्रचार भी करेगा, यानी कि वो लड्डू खाएगा भी और साथ ही लड्डू बांटेगा भी। सो इससे हमें करना चाहिए। भक्ति का जो ये लड्डू मिला है, ये जो हमें मिठाई मिली है, ये रसमलाई मिली है हमें, सो इसे हमें लेना भी चाहिए by these six, and we should also propagate it. ये हमें रसमलाई बांटनी भी चाहिए भक्ति की औरों के बीच में। अल्टीमेटली हमें भक्ति, ऐसा व्यक्ति पूजा करेगा भगवान की। ओके, और जो श्रद्धा समेत और द्वेष रहित होकर इसे सुनता है वह सारे पापों से मुक्त हो जाता है। Congratulations to all of you. और उन शुभ लोकों को प्राप्त होता है जहां पुण्यात्माएं निवास करती हैं। Golok Vrindavan, that's a goal of life. कहां पहुंचना सर आपको इतना भक्ति वगैरह करके? Want to go to Golok Vrindavan, Lord Krishna's abode, the divine abode. वैकुंठों में भी जो टॉप मोस्ट अबोर्ड है that is Golok Vrindavan. तो वहां जाना हमें और वहां राधा कृष्ण की प्रेममयी सेवा करनी है। That is the eternal life, the perfect life, the most ecstatic, the most joyful life. Service to Radha and Krishna in Golok Vrindavan. ठीक है जी। तो ऐसे शुभ लोगों को में प्राप्त होते हैं ऐसे लोग जो कि श्रद्धा समेत द्वेष रहित होकर के सुनते हैं भगवद गीता को और अप्लाई भी करते हैं अपने जीवन में। सो हे पृथा पुत्र, हे धनंजय, क्या तुमने इसे एकाग्रचित्त होकर सुना और क्या अब तुम्हारा अज्ञान तथा मोह दूर हो गया है? ऐसे कृष्णा इस मतलब भगवान अभी ये भी देख रहे हैं कि अगर तुमको समझ में नहीं आया ना अर्जुन, मैं इतना तुमको दोबारा बताने के लिए तैयार हूँ। मतलब अब तुम्हारा तुमको सबको समझ में आ गया ना, मैंने जो इतना समझाया तुमको समझ में आ गया ना तुमको?
So Krishna is asking, just see how great the Lord is. So एकाग्र जैसे तुमने इसको सुना या अच्छे सुना, क्योंकि भगवत गीता ये जो ज्ञान है ना, इसको एकाग्रचित होकर ही सुनना चाहिए, विद रैप्ट अटेंशन। इसको चलते फिरते नहीं सुनना चाहिए। एक्चुअली इसको बैठ करके सुनना, नोट्स बनाना, एकाग्रचित से उस पर कॉन्टेम्पलेट करना, that's the way we should listen to the transcendental knowledge. ठीक है जी। और अगर तुमने एकाग्रचित से होकर सुना है तो उसका परिणाम क्या होगा? तुम्हारा अज्ञान, तुम्हारा मोह जो है वो दूर हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, हे अच्युत, अब मेरा मोह दूर हो गया है। आपके अनुग्रह से मुझे मेरी स्मरण शक्ति वापस मिल गई है। Now my confusions are gone. मैं जानता हूं मुझे क्या करना है कृष्ण। यस, अब मैं संशय रहित तथा दृढ़ हो दृढ़ हूं और आपके आदेश अनुसार कर्म करने के लिए उद्यत हूं। अब देखिए, भगवान श्री कृष्ण ने इससे पहले बोला है यथेच्छसि तथा करो, अब तुमको जो करना है करो। So Krishna has given the free will. Okay, पर कृष्ण अब यहां पर ये क्या बोल रहे हैं? करिष्ये वचनम तव, I will do as you have instructed. आपके आदेश आदेश अनुसार कर्म करना है। So Krishna may give us free will. बस फ्री विल का इस्तेमाल हमें क्या करना है? फ्री विल का इस्तेमाल करना है हमें in choosing Krishna. Free will का इस्तेमाल करना है in following Krishna. Yes, so करिष्ये वचनम तव, I will follow your instructions. So Krishna will give me free will. So free will का सही इस्तेमाल क्या है? What's the right choice baby? That is to follow Krishna. And when we say to follow Krishna, it means to follow Krishna's instructions. हम कृष्ण फॉलो कृष्णा, ये नहीं कृष्णा आगे चल रहे हैं हम उनको फॉलो कर रहे हैं। To follow Krishna's instructions. And that's the right choice. यही है राइट चॉइस बेबी। आहा। संजय ने कहा, इस प्रकार मैंने कृष्ण तथा अर्जुन के दोनों इन दोनों महापुरुषों की वार्ता सुनी और ये संदेश इतना अद्भुत है कि मेरे शरीर में रोमांच हो रहा है। यानी कि अगर हम हियरिंग करें, श्रवण करें, तो रोमांच होना चाहिए जी। रोमांच हो रहा नहीं हो रहा या फिर आ, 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 क्या हो रहा है हमारे साथ? हम श्रवण कर रहे हैं तो देखना चाहिए, अगर आपकी इफेक्टिव हियरिंग हुई है तो एक्चुअली आपको रोमांच आएगा। अदरवाइज पढ़े पढ़े जैसे आप थे वैसे ही वैसे रह गए, यानी आपने अपने एब्जॉर्प्शन के साथ नहीं सुना। संजय ने दोनों की जो कॉन्वर्सेशन है, इन दोनों बता रहे हैं, इन दोनों के बारे में, ये महापुरुष है, ये बहुत of course Krishna is God, पर इनकी वार्ता जो सुनी वह ये संदेश इतना अद्भुत है कि मेरे शरीर में रोमांच हो रहा है। So he is having ecstasy. हमारी हो रखी है ऐसी की तैसी। सो ऐसी की तैसी को एक्स्टेसी में लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? Well, I have to follow Krishna's instructions. हमारी है क्या जी?
ऐसी की तैसी, पर हमें तो चाहिए एक्स्टसी। तो इसलिए क्या करना पड़ेगा? श्रवण करना पड़ेगा, हियरिंग। तो क्योंकि संजय ने सुना तो इसीलिए उनकी ऐसी की तैसी वाला हाल नहीं है, उनको तो एक्स्टसी वाला हाल है, उनके रोमांच खड़े हो रहे हैं। He is having ecstatic symptoms on his body. Wow. Okay, Vyas की कृपा से मैंने ये परम गुह्य बातें साक्षात योगेश्वर कृष्ण के मुख से अर्जुन के प्रति कही जाती सुनी। हे राजन, जब मैं कृष्ण तथा अर्जुन के मध्य हुई इस आश्चर्यजनक तथा पवित्र वार्ता का बारंबार स्मरण करता हूं तो प्रतिक्षण आह्लाद से गदगद हो उठता हूं। तो भगवान की जो कॉन्वर्सेशन अर्जुन के साथ, ये सुनकर क्या हम गदगद हुए हैं? हमें अपने आप से पूछना चाहिए। गदगद नहीं हुए हैं तो मे भी हमें दोबारा सुनना चाहिए with more attention, with more absorption. Yes, तो हम भी गदगद हो उठेंगे। यार ये जो बातचीत हुई है ये बहुत ही आश्चर्यजनक बातचीत है, बड़ी पवित्र वार्ता है, ये बहुत ही गहरी बातचीत हुई है। वाह। हे राजन, भगवान कृष्ण के अद्भुत रूप का स्मरण करते ही मैं अधिक अधिक आश्चर्यचकित हो रहा हूं और पुनः पुनः हर्षित हो रहा हूं। तो भगवान श्री कृष्ण का रूप कैसा है? निराकार रूप। आई एक्सक्यूज मी सर। हे राजन, भगवान कृष्ण के अद्भुत रूप का स्मरण करते हुए, यस, तो उनका यहां पर क्या कर रहे हैं? संस्मृत्य रूपम मध्यम भूतम हरे। ये जो भगवान श्री हरि हैं उनका अद्भुत रूप है ये, उनके अद्भुत रूप का मैं स्मरण कर रहा हूं। तो कृष्णा इज नॉट निराकार, उनके शरीर से निकलने वाला प्रकाश है वो निराकार है, पर कृष्णा इज इज साकार। और कैसा साकार है? अद्भुत रूप। ये कोई सत्वगुण का मिश्रण वाला वाला रूप नहीं है, एक्सक्यूज मी सर, दिव्य रूप है ये, सच्चिदानंद स्वरूप। आ, से मैं अधिक अधिक आश्चर्यचकित होता हूं कि that Krishna is so sweet, so nectarian, so amazing. Oh, God is so amazing. Yes, God has to be amazing, of course, and God is naturally amazing. और पुनः पुनः मैं हर्षित हो रहा हूं। And here comes the declaration. यत्र योगेश्वरो कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्रीविजयो भूतिर ध्रुवो नीति नीतिर मतिर्मम। जहां योगेश्वर कृष्ण हैं और जहां परम धनुर्धर अर्जुन हैं, वहीं ऐश्वर्य, विजय, अलौकिक शक्ति तथा नीति भी निश्चित रूप से रहती है, ऐसा मेरा मत है। तो कुछ लोग जब ये सुनते हैं ना योगेश्वर कृष्ण, तो मान लेते हैं बस कृष्ण बस ये योगेश्वर ही है। उसके पहले भगवान कृष्ण अपने बारे में बताया हुआ है, विश्वरूप दिखाया हुआ है, ये सब वो इग्नोर कर देंगे। कृष्ण देखिए एक योगेश्वर हुए थे, उनका नाम कृष्ण है, योगियों में वो बहुत अच्छे योगी थे वो। हाँ जी सर, वो योगेश्वर हैं, बेसिकली योगियों के ईश्वर हैं। यानी सारे जो योगी हैं उनमें टॉप मोस्ट योगी हैं भक्ति योगी, उनका जो लक्ष्य है कौन है? वो कृष्ण है। तो इसलिए वो योगेश्वर हैं। ऐसा नहीं वो योग करने में बड़े एक्सपर्ट हैं तो इसलिए वो हो गए Yogeshwar. Okay, even of course Krishna can do all kinds of yoga, but Krishna is actually the goal of all the yogas. ठीक है, और जहां परम धनुर्धर अर्जुन है, वैसे धनुर्धर क्या होता है? तीर मारता है, एकदम निशाने मारता है। उस तरह से हमें भी जो अपनी श्रद्धा का निशाना है ना कृष्ण पे, यस, और कहीं नहीं।
सिर्फ कृष्ण पे। वही ऐश्वर्य है, कौन सा ऐश्वर्य? भक्ति का ऐश्वर्य। विजय है, इंद्रियों के ऊपर विजय है, अपनी भौतिक इच्छाओं पे विजय है, अलौकिक शक्ति है, आध्यात्मिक शक्ति श्रीमती राधा रानी की कृपा है, तथा नीति भी है। That means there will be all morality. किसी और हमें मंडेन मोरालिटी की जरूरत नहीं है। Top most morality, morality is bhakti. So निश्चित रूप से रहती है, ऐसा मेरा मत है। और एक और बता रहे हैं हमको, well the one who has heard Bhagavad Gita with such rapt attention, Sanjay ने, सो दैट्स हिज डिक्लेरेशन कि जहां पर ये है, इनकी कॉन्वर्सेशन है, इसको मैं रोमांचित हो रहा हूं इनकी कॉन्वर्सेशन को रिमेंबर करके। Extraordinary, Shrimad Bhagavad Gita is extraordinary, Lord Krishna is extraordinary, his wonderful devotee Arjun is extraordinary, और जिनका कहना मानने वाले हैं वो भी बन जाएंगे extraordinary. Wow, great. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. तो ये था हमारा आखिरी अध्याय, 18वां अध्याय, जिसके ऊपर हमने चर्चा की। भगवान श्री कृष्ण इसके अंदर कई सारे प्रैक्टिकल एडवाइसेस दे रहे हैं कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, हमारे कर्म कैसे होने चाहिए, हमारी बुद्धि कैसी होनी चाहिए, हमारी डिटर्मिनेशन कैसी होनी चाहिए, कर्म कब सफल हो पाते हैं, और एक्चुअली अगर सीधे अगर श्योर शॉट करना ही है ना, तो करना क्या, हमें कृष्ण के प्रति पूर्ण रूपेण शरणागत होना है। और जो प्रचार करता है, preacher is the dear most of all the devotee. शरणागति के छह लक्षण, इनको प्रैक्टिस करना है। ऐसी की तैसी से एक्स्टेसी में आने के लिए मुझे श्रवण करना पड़ेगा, फ्री विल को राइटली अलाइन करना पड़ेगा by following Krishna, following Krishna's instructions to be specific. In this way we can be successful. What an amazing scripture is Shrimad Bhagavad Gita. So Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. आप सबने ध्यानपूर्वक इन 18 अध्यायों को सुना। थैंक यू। श्रील प्रभुपाद की जय, श्रीमद् भगवद गीता की जय, आप सभी ध्यान से सुनने वालों की जय। हरे कृष्णा। All right, so dear listeners, for a systematic course on spirituality, you can register. Yes, the name of the course is Spirituality for Modern Age, SMA. तो इसके लिए आप जा सकते हैं इस वेबसाइट पे, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, w w w dot reviving values dot com, और वहां पर जाकर आप रजिस्टर कर सकते हैं। पैसा कितना? एब्सोल्युटली फ्री। और हर एक सेशन के साथ होगा एक क्यू एंड ए, तो सेशन प्लस क्यू एंड ए पर वीक आपके लिए होगा। सो सेशन होंगे, उसके बाद then you can send your questions and then we would answer them. और आप उन सेशंस को बाद में भी सुन सकते हैं अगर आप उस वक्त अवेलेबल नहीं हो पाए। That's understood, that's absolutely okay, उसको बाद में भी आप सुन सकते हैं। So please go and register for Spirituality for Modern Age, reviving values dot com. Registration is absolutely free. Hare Krishna. So see you there.